Hi everyone, welcome to digital GK classes. तो CTET Social Science SST की हमारी महामैराथन क्लास है। अभी तक के जितने भी CTET के क्वेश्चंस हुए हैं, जितने भी पेपर हुए हैं, आपको पता है 2023 जो लास्ट पेपर हुआ था अगस्त में, वहाँ तक वहाँ तक का पूरा क्वेश्चंस मैंने अभी तक करा दिया है। जो भी कुछ बाकी हैं वो मैं आज जो है पूरा कंप्लीट करा दूंगी। और मैंने बोला है कि इसके बाद से भी जो क्वेश्चंस बच जाएंगे वो आपको शॉर्ट नोट्स में मिलेगा, मतलब वन लाइनर 200 से अधिक उसमें भी क्वेश्चंस होंगे, जिससे कि आपका रिवीजन हो जाए, मतलब कि जो बार बार पूछा गया है ना वही वाले क्वेश्चंस आपको उसमें मिलेगा। तो ये हमारी एक फाइनली कह सकते हो आपकी महामैराथन है। यहाँ से आपके मोस्टली क्वेश्चंस मिलेंगे और कल वाला जो है वो भी मिलेगा। तो प्लीज़ पूरा वीडियो देखना, एक से दो घंटे की क्लास होगी, आपको लास्ट तक बने रहना है और बताना है कि आपके कितने स्कोर आए हैं, ठीक है। तो चलिए, अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। स्टार्ट करते हैं। देखो, एक धर्म एक धर्मनिरपेक्ष राज्य, अ सेकुलर स्टेट, इसके बारे में आपको बताना है। मैंने हमेशा से बताया कि धर्मनिरपेक्ष का मतलब ये होता है कि does not have any official religion, मतलब किसी का कोई राजकीय धर्म नहीं होता है। ये नहीं कि आप आपके यहाँ पे हिंदू के लोग ज़्यादा है तो आपका हिंदू धर्म हो जाएगा, मुस्लिम है तो मुस्लिम, नहीं। धर्मनिरपेक्ष का मतलब ही होता है कि एक धर्मनिरपेक्ष राज्य का कोई भी राजकीय धर्म नहीं होता है। So option number four, does not does not have any official religion, ठीक है। एक तरीके से हमारा रिवीजन हो रहा है तो हम फास्ट तरीके से करेंगे ताकि ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस हम इसमें कर पाएँ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which of the following statement is true in reference to regular and casual jobs. मतलब जो नियमित होते हैं, अनियमित कर्मचारी होते हैं, उसके बारे में बताना है क्या सही है। लिखा हुआ है कि regular salary employee get some days as annual leave. जो नियमित कर्मचारी होते हैं इनको वार्षिक छुट्टी के रूप में भी कुछ दिन मिलते हैं। जैसे कि मान लीजिए आप कहीं पे भी जॉब कर रहे हैं, आप सरकारी टीचर बन जाएंगे तो आपको वार्षिक छुट्टी के रूप में दिन मिलता है, छुट्टियाँ मिलती हैं। बी लिखा है कि casual worker salary is not is not cut if they take leave. आप मुझे बताओ, एक अनियमित मजदूर अगर वो छुट्टी लेगा तो क्या उसकी सैलरी कटेगी नहीं? ऑब्वियस ही बात है, कटती है। लिखा है नहीं, मतलब कटता ही नहीं है, बात गलत है। सी लिखा है casual workers can't be asked to quit if employer decide to shut down the factory. मतलब जो फैक्ट्री मालिक है, मान लीजिए मेरा फैक्ट्री, अब वो फैक्ट्री बंद हो गई, उसके बावजूद भी मैं अनियमित मजदूरों को नौकरी से नहीं निकाल सकती। ये तो बात ही गलत है, क्यों नहीं निकाल सकती हूँ भाई, जब मेरा फैक्ट्री ही नहीं है तो मैं तो ऑब्वियस ही बात है क्यों रखूँगी काम पे। तो इसमें से केवल ए सही है, बाकी के दोनों गलत हैं कि नियमित कर्मचारियों को वार्षिक छुट्टी के रूप में भी कुछ दिन मिलता है। तो ए सही है, ए कहाँ पे लिखा है, यहाँ है। दूसरा, आज के क्वेश्चंस बहुत अच्छे हैं तो आप पूरा देखिएगा। देखिए थर्टी थ्री, ए और आर पर विचार करें तथा उपयुक्त विकल्प का चुनाव करें।
अभिकथन, सहकारी संस्थाओं का निर्माण कर स्वराज स्वरोजगार में लगे लोग अच्छी कमाई कर सकते हैं। जी हाँ, जो स्वरोजगार में लगे लोग होते हैं ना वो अच्छा कमाई कर सकते हैं। कारण क्या लिखा है कि स्वरोजगार में लगे लोग अपने उत्पाद का उचित मूल्य बाजार से नहीं पा सकते हैं। ये तो बात एकदम गलत है। ये अच्छा कमा सकते हैं तो क्यों नहीं पाएंगे बताइए, कॉन्ट्राडिक्ट हो गया ना दोनों के दोनों। तो ए सही है, आर गलत है, ऑप्शन नंबर थर्ड। कुछ कुछ क्वेश्चंस तो ऐसे हैं ना कि आप ऑप्शन से ही इसको छांट सकते हो। चलो थर्टी फोर देखो, देखो लिखा है कि अगर जनता किसी विशेष सरकारी कानून से असंतुष्ट है तो वह अपना असंतोष धरना और जुलूस के आयोजन द्वारा व्यक्त कर सकती है। इन शांतिपूर्ण विरोधों के उद्देश्य क्या हैं? अभी देखो हिट एंड रन वाला भी था, इसके पहले भी बहुत सारी चीज़ें आती हैं जिस पे हम लोग सेटिस्फाइड नहीं रहते हैं तो हम लोग धरना देते हैं, जुलूस देते हैं, हम लोग शांतिपूर्ण तरीके से अपनी बात सरकार तक पहुंचाते हैं। इसका उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य ये है कि विधि निर्माण के विरुद्ध जनमत की लामबंदी, ठीक है, इसको वापस लेने के लिए सरकार पर हम दबाव भी बनाते हैं। हम साथ में अपने इस असंतोष को सरकार के सामने व्यक्त करते हैं। सरकार को अस्थिर करने की योजना नहीं, ये गलत है। केवल पहला सही होगा, ए बी एंड सी, जैसा कि आप इंग्लिश में देख सकते हो। अ, ये लिखा है कि mobilise public opinion against the legislation. हम अपना ओपिनियन जो है ना रखते हैं जो भी सरकार है उसके अगेंस्ट में कि देखो हमें ये कानून पसंद नहीं है, हम इसलिए हम लोग प्रेशर क्रिएट करते हैं कि गवर्नमेंट उसको विड्रॉ करे, कन्वे करवाते हैं कि हम इसे अग्री नहीं है, बट हम गवर्नमेंट को डिस इस्टेब्लिश नहीं करना चाहते हैं, ठीक है। तो डी गलत है, बाकी सही है। ये सारे क्वेश्चंस बहुत बार पूछे हुए हैं तो इसको ज़रूर अच्छे से देखो। चलो थर्टी फाइव देखो, थर्टी फाइव का सरकार द्वारा बनाए गए विभिन्न प्रावधान कौन से हैं जो यह सुनिश्चित करते हैं कि महिलाएं घर के बाहर काम कर सकती हैं, ठीक है, मतलब गवर्नमेंट ने बनाया है कि देखो महिलाएं भी घर के बाहर काम कर सकती हैं। पहला लिखा है कि सरकार ने यह अनिवार्य किया कि जिस संस्थान में महिला कर्मचारी की संख्या तीस से अधिक है तो उसे वैधानिक रूप से बालवाड़ी मतलब क्रेश की सुविधा देनी होगी। जी हाँ, सही है। महिलाओं के लिए अधिक रोजगार के अवसर उत्पन्न करने के द्वारा, ये ऐसा नहीं है। कई गांवों में सरकार द्वारा विभिन्न आंगनवाड़ियाँ और बालवाड़ियाँ खोलने के द्वारा, हाँ ये है, ये ऐसे प्रावधान है। यह मानने के द्वारा कि उनके घरेलू काम को महत्व दिया जा रहा है तथा सरकारी आंकड़ों में गणना की जा रही है, ये भी गलत है। आपसे क्या पूछ रहा है? प्रावधान के बारे में पूछ रहा है कि जो सुनिश्चित करता है कि महिलाएं भी घर के बाहर काम कर रही हैं। तो यही दो चीज़ें तो हैं जो महिला ये दिखा रहा है कि यस वुमेन भी घर के बाहर काम करती हैं, कर सकती हैं। तो ए एंड सी। तीसरा थर्टी फाइव का आपका तीसरा हो गया, देन आपका थर्टी सिक्स। घरेलू हिंसा से महिलाओं का संरक्षण अधिनियम 2005 निम्न में से किन्हें शामिल करने के लिए घरेलू शब्द का विस्तार करता है? और ये क्वेश्चन हमने किया हुआ है। घरेलू शब्द का इसमें से कौन सा विस्तार करता है? तो वुमेन हु लिव और have lived together together in a shared household, साझा घर में रहने वाली या साथ रहने वाली महिलाओं को। तो जो महिला संरक्षण अधिनियम आया था ना, उसमें से घरेलू शब्द का यही विस्तार है कि जो घर में रहती हैं साथ में, ठीक है, लिव टुगेदर या फिर शेयर करके, उनके बारे में बात की गई है। ये नहीं कि पत्नी जो साझी गृहस्थी में साथ रहती हो, महिलाएं जो पुरुष सदस्यों की हिंसा का शिकार हों, जिन महिलाओं को अपने जीवन के लिए खतरा हो, नहीं। ये घरेलू शब्द का मतलब ही था कि साझा घर में रहने वाली या फिर साथ में रहने वाली महिलाओं को। सो ऑप्शन नंबर वन। चलिए थर्टी सेवन देखिए एक बार। देखो थर्टी सेवन में निम्न में से कौन से प्रावधान हैं जो भारत के संविधान द्वारा समानता को स्थापित करते हैं, मतलब इक्वालिटी को। समानता तो सभी को पता है, जिन्होंने कोई भी अपराध किए किए हैं वे कानून की दृष्टि में समान हैं। अच्छा, ये तो गलत हो गया। जो अपराध किया वो कानून की दृष्टि में समान कैसे हो सकता है भाई, ये तो गलत हो गया, ये तो बिल्कुल नहीं होगा। तो जहाँ जहाँ ए है हटा देते हैं, ठीक है, दो ऑप्शन बच गया। अस्पृश्यता का उन्मूलन कर दिया गया, यस, अनटचेबिलिटी आपको पता है ना, ये छुआछूत जो भी ऐसा करेगा उसके ऊपर कड़ी कार्रवाई होगी। सभी हमारे लिए इक्वल हैं, ऐसा नहीं है कि कोई मंदिर में एक वर्ग के लोग जा सकते हैं, एक वर्ग के लोग नहीं जा सकते हैं, सभी के लिए समान है। किसी भी व्यक्ति के साथ उसके धर्म, नस्ल, जाति आदि के आधार पर भेदभाव नहीं हो सकता, ये भी सही है। ग्राम पंचायत बनाने के लिए राज्य को कदम उठाने होंगे। यहाँ पर इक्वालिटी की बात, इक्वालिटी पूछ रहा है, ठीक है, तो ये तो हो ही नहीं सकता है, तो only B and C, option number two. Thirty eight देखिए थर्टी एट में है, स्लम में रहने वाले लोगों को वहां से हटाए जाने के केस के संदर्भ में भारत का जो उच्चतम न्यायालय है उसने कहा कि कोई भी व्यक्ति जीने के साधनों के बिना जीवित नहीं रह सकता। इस कथन के द्वारा न्यायालय किन दो अधिकारों को जोड़ रही है? आपको पता है ना, हमने ऑलरेडी जीवन के जीने का अधिकार, जी, जीवित रहने का अधिकार हमने पढ़ा हुआ है। तो ये किस दो अधिकारी की बात कर रही है, किस दो हमारे राइट की बात हो रही है यहाँ पे, ये आपको बताना है। जीवन का अधिकार होगा बट भोजन का अधिकार नहीं, जीवन का अधिकार और जीविकोपार्जन का अधिकार, यस, जीविकोपार्जन और भोजन नहीं, जीवन का अधिकार, स्वतंत्रता नहीं। देखो बात किस चीज़ की हो रही है, क्या आप किसी को ऐसे हटा नहीं सकते हो, क्योंकि हर एक इंसान के लिए जीने के साधनों के बिना जीवित वो नहीं रह सकता है, ठीक है, उसके पास रिसोर्सेज होनी चाहिए। ये हमारे किस में है, ये किस अधिकार की बात हो रही है, हमारे जीवन के अधिकार की बात हो रही है, हमारे जीविकोपार्जन के अधिकार की बात हो रही है। So option number two.
चलिए थर्टी नाइन देखिए, मैच ऑफ द फॉलोइंग है और इसमें उनके काम से रिलेटेड है, ठीक है। सफाई कर्मचारी, अनुसूचित जाति, मुस्लिम अल्पसंख्यक, अनुसूचित ज, ये जनजाति है, ये जाति है। तो इससे रिलेटेड जो आपको लगे सही है वो आप बताओ। जैसे कि यहाँ पे लिखा है अत्याचार निवारण अधिनियम, मतलब इनके लिए कौन-कौन से अधिनियम बनाए गए हैं इनको प्रोटेक्ट करने के लिए। वन अधिकार अधिनियम है, सच्चर समिति है, मैनुअल स्क्वेंजर्स हैं। तो इसमें से किसके लिए कौन सा इसमें से अधिनियम बनाया गया है या फिर अधिकार दिया गया है, चाहे वो सफाई कर्मचारी हो, चाहे वो एससी हो, एसटी हो, जो मुस्लिम, मुस्लिम जो अल्पसंख्यक हैं उनसे। तो सबसे पहले आप सभी को पता होगा कि जो सफाई कर्मचारी था इनसे रिलेटेड एक अधिनियम आया था, मैनुअल स्क्वेंजर्स, जैसे कि मैला ढोने वाला हमने टॉपिक पढ़ा था ना, तो उसी से रिलेटेड है। ए का फोर हो जाएगा, तो ये दोनों खत्म, ठीक है। उसके बाद से आपका अनुसूचित जनजाति एसटी से रिलेटेड क्या था, ठीक है, और आपका एक मुस्लिम अल्पसंख्यक, मुस्लिम अल्पसंख्यक तो आप सभी को पता होगा, सच्चर समिति रिपोर्ट सी का तीसरा होगा, ये भी खत्म, ठीक है। उसके बाद से आपका अनुसूचित जनजाति वन अधिकार अधिनियम हो गया, अनुसूचित जाति आपका अत्याचार, अत्याचार निवारण अधिनियम। तो इस तरीके से ए, ए का फोर। तो ये टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चंस यहाँ पर पुट किए गए हैं ताकि आप मिलान कर पाएँ। जैसे कि आप इंग्लिश में भी देख सकते हो, आपको पता है कि सफाई कर्मचारी जो है मैनुअल स्क्वेंजर्स प्रोहिबिशन एक्ट, ये अधिनियम आया था इसके लिए, सफाई कर्मचारियों के लिए। जो शेड्यूल्ड ट्राइब हैं, जो एसटी हैं, उनके लिए आया था फॉरेस्ट राइट एक्ट। जो मुस्लिम माइनर माइनॉरिटीज़ हैं वो है हमारा सी, वो हमारा सच्चर समिति रिपोर्ट हो गया। और जो हमारा एससी है उसके लिए प्रिवेंशन ऑफ एट्रोसिटीज़ एक्ट, अत्याचार से रिलेटेड था, ठीक है। तो इस तरीके से ए का फोर। देखो अब यहाँ पे पूरा एक एक लाइन तो हम नहीं पढ़ सकते हैं, वो ऑलरेडी मैंने आपको पढ़ा दिया है एनसीईआरटी में, तभी तो सबसे लास्ट में हम लोग ये कर रहे हैं। चलिए, निम्न में से क्या सामाजिक विज्ञान की संकल्पना हाशिए पर होना का विपरीत है, ठीक है। देखो मार्जिनलाइजेशन आपको पता है, हमने डिटेल में पढ़ा हुआ है। Which among the following would be the opposite of the social science concept, मतलब मार्जिनलाइज का अपोजिट क्या हो सकता है ये आपको बताना है। तो मार्जिनलाइज का मतलब क्या होता है कि आप अपना एक स्थान छोड़ के दूसरे स्थान पे जा रहे हो, ठीक है। इसका अपोजिट क्या हो सकता है कि आपको मुख्य धारा से जोड़ दिया जाए। So option number third. Displaced का मतलब ही होता है मार्जिनलाइज्ड, ये तो होगा नहीं। घेटोइज्ड भी इसी का मतलब होता है। कलंकित ये भी नहीं होगा। मार्जिनलाइज्ड का मतलब आप एक समाज से आपको वंचित हो गए हैं आप, और यहाँ पर आपको मुख्य धारा से जोड़ा जा रहा है, मेन स्ट्रीम से। तो इस तरीके से हमारा फोर्टी का तीसरा। फोर्टी वन देखिए, इतिहास में प्रयोग होने वाले लैटिन शब्द एनोडोमिनी का अर्थ क्या है? एनोडोमिनी बहुत अच्छा क्वेश्चन है। एनोडोमिनी का मतलब होता है the birth year of the Lord, Isa Masih के जन्म का वर्ष, इसे बोलते हैं एनोडोमिनी। बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा हुआ है।
42 देखिए, history curriculum is expected to discuss mainly about, मतलब हिस्ट्री का जो पाठ्यचर्या है हमको उसमें क्या चीज़ जो है डिस्कस करनी चाहिए। फॉर एग्जाम्पल कॉन्ट्राडिक्शंस मतलब विवाद, पीसफुल लाइफ लोगों के शांतिपूर्ण जीवन, पावर एंड डोमिनेंस मतलब सत्ता और प्रभुत्व, डिस्कवरीज मतलब खोजबीन। तो क्या चीज़ें हमको हिस्ट्री के करिकुलम में डिस्कस करना चाहिए, मतलब शामिल करना चाहिए, वो आपसे पूछ रहा है। एक बात बताओ, हम लोग हिस्ट्री जब भी पढ़ते हैं तो हमको उसमें विवादों के बारे में भी हम लोग पढ़ते हैं कि क्या-क्या विवाद हुआ है। फिर कुछ शांतिपूर्ण लोगों के जीवन के बारे में हमने पढ़ा, हमने देखा कि कैसे जो सत्ता सम, जो पावर है, जो सत्ता में लोग हैं वो किस तरीके से डोमिनेंट हैं गरीबों पे। फिर हमने इस पर डिस्कवरीज, तो ये सारी चीज़ें होनी चाहिए, तभी तो आप हिस्ट्री को डिटेल में पढ़ पाओगे। तो A B C D option number 4, सब कुछ हमें डिस्कस करना चाहिए। 42, ये हमारा कौन सा था, 42 था। अब हम आ गए हैं 43 पे। देखिए 43 इसमें लिखा हुआ है कि निम्न विषय कौशल ये दिए गए हैं, इसको आपको एक क्रम में लगाना होगा जिन्हें उन्हें सामाजिक विज्ञान में शिक्षक द्वारा मानचित्र कौशलों को पढ़ाते हुए जोर देने की आवश्यकता है। इसको अरेंज करो, मतलब हम जो मैप पढ़ाएंगे ना तो इसमें से ऐसा कौन सा कौशल है जिसको हमको पहले पढ़ाना है, और इस तरीके से एक तरीके से आपको क्रोनोलॉजी ऑर्डर में लगाना है। जैसे कि आप यहाँ पर इंग्लिश में भी देख सकते हैं, arrange the following topic skills in the order in which the teacher needs to focus on them while teaching mapping skills in social science. मतलब मैपिंग स्किल्स हमको पढ़ाना है बच्चों को सोशल साइंस में, तो किस पे हमको ज़्यादा फोकस करना चाहिए, उस वे में आप इसको आपको अरेंज करना है। तो जैसे कि आप देख सकते हो, symbols, sense of directions, scale of map, orientation. तो सबसे पहले ज़रूरी क्या होता है कि बच्चों को डायरेक्शन तो पता हो, नॉ ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ, बिना इसके वो आगे कैसे बढ़ सकते हैं, तो बी होगा पहले, ख़त्म। डायरेक्शंस के बाद आपका क्या होगा वो देखें, स्केल ऑफ मैप होगा, क्योंकि इन्हीं दो ऑप्शन में से हम देख सकते हैं ना, दूसरे में से और चौथे में से, तो आपका सी होगा या ए होगा पहले, इसी में कन्फ्यूज़न है। देखो सबसे पहले हम बच्चों को सेंस ऑफ डायरेक्शन बताएंगे, then हम बच्चों को स्केल ऑफ मैप बताएंगे, उसके बाद से आपको बच्चों को सिंबल बताना है और लास्ट में आपका ओरिएंटेशन हो जाएगा। तो बी सी ए डी, तो 43 का आपका दूसरा, ठीक है। तो यहाँ पर स्टार्टिंग से आपको शुरुआत करना है कि आपको बच्चों को मानचित्र कौशल अगर पढ़ाना है तो सबसे पहले हमको बच्चों को दिशाओं का ज्ञान देना है, फिर हमको मानचित्र का पैमाना, सिंबल आपका इसके बाद होता है, then आपको अवस्थिति, कहाँ पर किसकी स्थिति है। So option number 2। 44 देखिए, देखिए, माध्यमिक स्तर के सामाजिक विज्ञान के शिक्षक की क्या भूमिका होनी चाहिए? तो विविध प्रकार की निर्देशात्मक योजनाओं का उपयोग करना चाहिए, ये तो होगा ही। अन्य विषयों के साथ संपर्क बनाओ, एक सब्जेक्ट को दूसरे के साथ रिलेट करो। विद्यार्थियों को यह पढ़ाना कि क्या सही है और क्या गलत है, ये गलत होता है। हमें ये थोड़ी ना बताना है, हमको बच्चों को कॉन्सेप्ट क्लियर करना है, उसके बाद से बच्चे खुद समझ जाएंगे कि क्या सही है क्या गलत है। तो सी नहीं होगा। एंड समझदार तरीके से स्वतंत्रता का पालन करने के लिए विद्यार्थियों को प्रेरित करो, यस। तो A B D first option. 45 देखिए, निम्न में से किन सामग्रियों का मुख्य लौह एवं इस्पात उद्योगों के वितरण का पता लगाने में किया जा सकता है? मतलब जो लौह है, इस्पात है, इसके बारे में पता लगाने के लिए इसमें से किसका आप यूज़ करेंगे? तो एटलस का करेंगे, कथ्यपरक मानचित्र का भी करेंगे, रेखाचित्र मानचित्र का प्रयोग नहीं करेंगे। So option number 1 will be right. Which of the following materials can be used to locate the distribution of major iron and steel industry? इसके लिए हम एटलस और थीमेटिक मैप का, ना कि स्केच मैप, इसका यूज़ नहीं करेंगे। तो पहला हमारा सही हो जाएगा। 46 पे आते हैं। देखिए, इसमें भी आपको अरेंज ही करना है। सामाजिक विज्ञान की कक्षा में एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाने के लिए वैकल्पिक रास्तों के बीच चुनाव करते हुए विद्यार्थियों को निम्न चरणों हेतु मार्गदर्शन देना है कि चरण ए से लेकर चरण डी में क्रमित करें। याद रख लो, एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाने से रिलेटेड है, इसको अरेंज करना है। तो प्रत्येक रास्ते के परिणामों का अध्ययन करना है, विभिन्न वैकल्पिक रास्तों की पहचान करना है, चुनावों की सूची बनाना जिसमें चयन के कारणों की सूची भी हो, एक जैसी विशेषताओं वाले सेट के आधार पर संभावित रास्तों की तुलना करना। तो बताइए, इसको क्रम में लगाओ, ए से डी में लिखा हुआ है, इसको क्रम में लगाना है कि एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाने से से रिलेटेड है। तो देखिए, सबसे पहले आपको वैकल्पिक रास्तों की पहचान करना चाहिए, तो बी तो हमारा पहले होगा, ये दो खत्म। उसके बाद से प्रत्येक रास्ते के परिणामों का अध्ययन करो कि अगर हम इस रास्ते पे जाएंगे तो क्या परिणाम हो सकता है, तो आपका बी के बाद ए होगा, ये भी खत्म। देन आप क्या करोगे, एक जैसी विशेषताओं वाले सेट के आधार पर आप संभावित रास्तों की तुलना करोगे कि अच्छा ये संभावना हो सकती है, तो हम उसका कंपैरिजन करेंगे। सी हो जाएगा, सॉरी सी नहीं डी, ये रहा। और लास्ट में आपका होगा चुनाव की सूची बनाओ जिसमें चयन के कारणों की सूची भी होगी, क्यों आपने इसको चयन किया है, रीज़न, रीज़न हमेशा लास्ट में होगा। So option number third. चलिए 47 देखते हैं।
47 में लिखा है कि सरकार को अपने नागरिकों के प्रति उत्तरदायी जिम्मेदारी विषय पढ़ाते हुए एक सामाजिक विज्ञान की कक्षा में निम्न में से कौन सी गतिविधियां स्थान पाएंगी। मतलब गवर्नमेंट को नागरिक के प्रति क्या जिम्मेदारी होनी चाहिए, इसको हमको पढ़ाना है। तो अगर हम सामाजिक विज्ञान की कक्षा में पढ़ाएंगे तो हम कौन कौन सी एक्टिविटीज़ को शामिल करेंगे। तो भारत में सरकारी स्वास्थ्य सेवा क्षेत्र की दशा विषय पर कक्षा में एक मॉक संसदीय सत्र का आयोजन करेंगे। यस, इससे ज़्यादा बच्चों को समझ में आएगा क्योंकि हम क्लास में आयोजित ही कर देंगे कि देखो किस तरीके से स्वास्थ्य सेवाएं होती हैं। फिर सरकार को अपने नागरिकों के प्रति उत्तरदायी क्यों होना चाहिए, इस पर एक डिबेट भी रखेंगे, तो वहाँ पे बच्चों के ओपिनियंस आएंगे। विभिन्न मुद्दों जहाँ सरकार को मीडिया व लोगों को प्रेस वार्ता करते उत्तर देना पड़ा, इस पर रिलेटेड सारे जो अखबार, मतलब जो भी अखबारों में खबर आई है कहीं से भी, उसको कलेक्ट करेंगे। तो तीनों की तीनों बातें सही हैं, ऐसी एक्टिविटीज़ कराएंगे तो ज़्यादा अच्छा इम्पैक्ट पड़ेगा। सो ऑप्शन नंबर 4। 48 देखिए, आप स्थानांतरित कृषि के बारे में चर्चा कर रहे हैं और आपको यह पता लगाना है कि रोका एवं लदांग कहाँ अपनाई जाती हैं। आप विद्यार्थियों से विश्व मानचित्र पर किन देशों को अंकित करने के लिए कहेंगे। डायरेक्टली क्वेश्चन भी पूछ लेता है, आपको सिंपल से याद रखना है कि रोका और लदांग कहाँ पाए जाते हैं। तो रोका आपका ब्राज़ील में, इसको याद रखने की ट्रिक भी मैंने आपको बताई थी। रोका का मतलब इंगेजमेंट, और आपका इंगेजमेंट होगा तो ब्राज़ील वाला गाना जरूर बजेगा, इससे याद रख लो, कभी भूलेगा ही नहीं। और लदांग आप याद ही रख सकते हो, मलेशिया, एक याद कर लो। तो जब आपका रोका होगा तो आप ब्राज़ील वाला गाना बजाना और लदांग आपका मलेशिया में है। सो ऑप्शन नंबर 2, ये मैंने आपको ट्रिक्स भी बताई है। 49 देखिए, निम्न में से सामाजिक विज्ञान के छात्रों में आलोचनात्मक सोच को प्रोत्साहित करने के लिए क्या आवश्यक है? सही विकल्प का चुनाव करें। क्रिटिकल थिंकिंग को मोटिवेट करना है, प्रमोट करना है। तो छात्रों को व्यक्तिगत रूप से काम करने के लिए प्रोत्साहित करना, क्या इससे क्रिटिकल थिंकिंग आएंगी? बात तो क्रिटिकल थिंकिंग की हो रही है ना, बताओ क्रिटिकल थिंकिंग का इससे क्या लेना देना है कि तुम इंडिविजुअली काम करो। हमको बच्चों से ना विचारोत्तेजक सवाल पूछना चाहिए, जहाँ पर बच्चों को मज-, हम मजबूर कर सकें कि यस आपको सोचना पड़ेगा। तो ये होगा। शिक्षण के दौरान चुप रहो, अच्छा मतलब बच्चों को बोलो देखो बच्चों तुम लोग शांति से बैठे रहो। ये तो वही हाल हो गया कि बच्चे कुछ नहीं बोलेंगे, आप ही बोलते जा रहे हैं। छात्रों को अलग-अलग विचारों को महत्व दो। कोई बच्चा अगर मान लो कोई टॉपिक है, कोई भी टॉपिक है, तो उस पर बहुत सारे अलग-अलग ओपिनियन आएंगे, आपको हर एक ओपिनियन को रिस्पेक्ट देना है। सो बी एंड डी, ठीक है। Asking thought provoking questions, B and D.
चलिए फिफ्टी पे आ जाते हैं। क्वेश्चंस काफ़ी लेंदी हैं। यहाँ पे लिखा हुआ एक कहानी है कि लेकिन मैंने स्टेशन मास्टर को जो जवाब दिया था कि हम महार हैं, उसका पता सबको चल गया था। कोई भी गाड़ीवान अछूत वर्ग की सवारी को लेकर जा को ले जाकर अपने आप को गंदा और नीचा नहीं बनना बनाना चाहता था। एक शिक्षक के रूप में इस वृत्तांत को आप निम्न में से किस कॉन्सेप्ट के साथ जोड़ेंगे? सबसे पहले इसका आंसर आप सुन लो ताकि आपको समझ में आ जाए। क्या ये रूढ़िबद्ध धारणा है? रूढ़िबद्ध और पूर्वाग्रह में आपको पता होना चाहिए क्या होता है। भेदभाव तो होगा ही हंड्रेड परसेंट, एक तरीके से भेदभाव और एक पूर्वाग्रह है। बी एंड डी पचास का दूसरा। रूढ़िबद्ध धारणा ये नहीं है। रूढ़िबद्ध धारणा का मतलब कि हमने एक सोच बना ली है कि देखो लड़कियां ये काम करेंगी, लड़के ये काम करेंगे, महिलाएं, एक समाज में जो पहले से अंधविश्वास जो बना हुआ है। नस्ल भेद तो काला गोरा से रिलेटेड होता है। तो इसका राइट आंसर आपका बी होगा, बी एंड डी। और ये कहानी आपको पता है भीमराव अंबेडकर जी की है। आपको पता होगा जब वो अपने पापा फादर से मिलने जा रहे थे तो कोई उनको लेकर जा नहीं रहा था क्योंकि उन्होंने बता दिया था कि हम महार हैं। और ये बात जब सबको पता चल गई तो सभी लोग जो है उनको मतलब एक तरीके से उनको अछूत समझने लगे और सब ये बोलने लगे कि नहीं, हम इनको लेकर जाएंगे तो हम गंदा हो जाएंगे, हम लोग नीच, हम लोग भी नीच बन जाएंगे क्योंकि ये नीच जाति का है। समझ रहे हो आप? तो ये भीमराव अंबेडकर जी की कहानी से ही रिलेटेड, उनकी स्टोरी से ही रिलेटेड है। तो ये आखिर में ऐसा क्यों हुआ? एक तरीके से ये प्रीजुडाइज सोच है, पूर्वाग्रह है और एक तरीके से भेदभाव हो रहा है। ठीक है। फिफ्टी वन देखिए, अगर आपको स्रोतों पर आधारित मध्ययुगीन भारत के समय के जो घुमंतु जो बाजार हैं उसको प्रस्तुत करना है तो आप उन्हें कैसे चित्रित करेंगे? क्या आप उनको रंग बिरंगे और आनंद प्रिय समूह की तरह करेंगे? बिल्कुल भी नहीं। क्या आप उनको एक उग्र, एक हिंसक समुदाय की तरह दिखाएंगे? बिल्कुल नहीं। एक महत्वपूर्ण व्यापार करने वाले समुदाय की तरह, एक अलग थलग समुदाय की तरह जिसका कोई अतीत नहीं हो, गलत। ये जो घुमंतु थे, जो बाजार थे, हम इनके बारे में ये दिखाएंगे कि एक बहुत ही महत्वपूर्ण व्यापार करने वाले समुदाय थे। ठीक है। तीसरा, चलो फिफ्टी टू, निम्न में से किन को भारत के विद्यालयों में सामाजिक विज्ञान शिक्षा के शिक्षण में सामान्यतः चुनौतियों के रूप में माना जाता है? मतलब जो भारत का विद्यालय है उसमें सोशल साइंस है एक सब्जेक्ट, इसमें जो भी चैलेंज आते हैं वो आपको बताना है। ठीक है। तो यहाँ पर पर्याप्त भारतीय लेखक नहीं है जो कि गुणवत्ता वाली सामाजिक विज्ञान अच्छे से पढ़ा बच्चों को पढ़ा सकें। ये तो गलत हो गया एकदम, ए तो बिल्कुल भी नहीं होगा। जहाँ जहाँ ए है आप काट दो, ये तो एकदम गलत लिखा है कि है ही नहीं ऐसे लेखक क्वालिटी वाले जो पढ़ा सकें, खत्म।
आंसर दूसरा, एलिमिनेशन मेथड का मैंने यूज़ किया है। जितनी विषय वस्तुओं को विद्यार्थी संभा-, संभाल सकते हैं उससे अधिक विषय वस्तु सामाजिक विज्ञान पाठ्यचर्या में सम्मिलित हो। जी हाँ, सामान्य तौर पर विद्यालय की जो टेक्स्ट बुक है उसमें विशेष रूप से एसएसटी के पाठ्य पुस्तकें बोधगम्य नहीं है। हाँ, मतलब समझने योग्य नहीं है, रटने हेतु ज़्यादा है। जैसी वैज्ञानिक दृढ़ता प्राकृतिक एवं भौतिक विज्ञान में पाई जाती है वैसी सामाजिक विज्ञान के शिक्षण में नहीं होती है। तो एक तरीके से ये भी हो जाता है कि जो मतलब चुनौती मिल रही है ना, इसको चुनौती के रूप में माना जाता है। ये जो ऑप्शंस आपको नीचे दिए गए हैं ये चुनौती के रूप में रिलेटेड है। क्वेश्चंस को ध्यान से पढ़ लेना। सामाजिक विज्ञान शिक्षा के शिक्षण में सामान्यतः ऐसे चुनौतियाँ आती हैं, ठीक है। तो बी सी डी दूसरा। चलो फिफ्टी थ्री, फिफ्टी थ्री देखिए, ए और बी कथन लिखे गए हैं। अंग्रेजों के प्रति निष्ठा को बढ़ावा देने के लिए अंग्रेजों ने भारतीय विद्यालय की सामाजिक विज्ञान पाठ्यचर्या में नागरिक शास्त्र को लाया। मतलब अंग्रेज, अंग्रेज क्या करते, क्या करना चाहते थे, अपने प्रति निष्ठा को बढ़ावा देना चाहते थे, इसलिए इन्होंने नागरिक शास्त्र को लेकर आए थे ये, ठीक है, सही है। इसे हाल ही के वर्षों में राजनीतिक विज्ञान से प्रतिस्थापित, प्रतिस्थापित किया गया है क्योंकि यह विषय विश्वविद्यालयों में अधिक आकर्षक एवं लोकप्रिय है। ऐसा कुछ नहीं है, बी वाला एकदम गलत है, ए सही है। Fifty four, which of the following will not be considered as a primary source in the context of social science. सामाजिक विज्ञान के संदर्भ में प्राथमिक स्रोत किसको नहीं मानते हैं? मैंने आपको कई बार बताया है प्राथमिक स्रोत क्या होता है, नहीं पे फोकस करना है। मान लो आपने किसी को पत्र लिखा, वो प्राथमिक स्रोत है। आपकी निजी डायरी भी प्राथमिक स्रोत है। आपने एक व्यक्ति को हस्तलिखित अर्थ प्रबंधों का विवरण दिया है, हैंड रिटन रिकॉर्ड्स, ये भी आपका प्राथमिक स्रोत है। बट जर्नल में प्रकाशित एवं पुस्तक की समीक्षा, अब बुक रिव्यू, मान लो मेरी किताब छपी है, आपने उसका रिव्यू किया तो प्राथमिक स्रोत कैसे हो गया? So that's why option number third नहीं है, ठीक है। चलिए, ये हमारा कौन सा क्वेश्चन है, फिफ्टी फाइव। अगर एक छात्रा सरकारी योजना समझने में शामिल है, अगर एक छात्र छात्रा सरकारी योजना को समझने में शामिल है, निम्न में से कौन सा उसके आलोचनात्मक जो क्रिटिकल थिंकिंग को कौन सा दर्शाता है, ये आपको बताना है। तो चलो देखते हैं। सरकारी रिपोर्टों में उपलब्ध योजना के विवरणों को जस के तस उतार दो, मतलब नकल कर लो, ये गलत हो गया। क्रिटिकल थिंकिंग आपको पता है ना, जहाँ पे आपको सोचना पड़े, ऐसे कुछ प्रवोकिंग टाइप के क्वेश्चंस होने चाहिए। योजना के मुख्यतः लाभों और सकारात्मक, मतलब ये लाभ हुआ, ये पॉजिटिव है, इसका डिस्क्राइब कर दो, ये भी नहीं होगा। ये केवल लिख दिया है, केवल उन आयामों का वर्णन करना जो सरकार को खराब दिखाते हैं, ये भी गलत।
अलग अलग साक्ष्यों का उपयोग कर योजना पर विवेकपूर्ण विवेकपूर्ण निष्कर्ष निकालना। Use a different evidence to draw rational conclusions on the scheme. और यही होगा क्योंकि आपने अलग अलग साक्ष्य का उपयोग किया है ताकि आप उस पर निष्कर्ष निकाल सकें। So option number four. Fifty six, निम्न में से कौन से प्रश्न विद्यार्थियों को संज्ञान के अनुप्रयोग पहलू को विकसित करने के अवसर प्रदान करते हैं? ठीक है, इंग्लिश भी देख लीजिए। Which of the following questions provide opportunities to student to develop application aspect of cognition? मतलब वो अप्लाई कर सकें, जो भी ज्ञान है उनके दिमाग में उसको वो अप्लाई करना, इस चारों में से कहाँ पर वो सीख सकते हैं। मतलब ऐसा कौन सा ऑप्शंस आपको लग रहा है जहाँ पर वो संज्ञान के अनुप्रयोग को विकसित करने के अवसर उनको मिल रहे हैं। तो मनसबदारों के कर्तव्य क्या थे, ये कौन सा एप्लीकेशन हुआ, ये तो रटने वाला है। दक्षिणी भारत के मुख्य राजवंश कौन थे, ये भी नहीं होगा। सरकार द्वारा बफर स्टॉक क्यों बनाया जाता है, ये भी नहीं होगा। अपने क्षेत्र में उपलब्ध सर्वसाधारण वस्तुओं की सूची बनाओ, ये होगा। यहाँ पर आपने क्या किया, अपने संज्ञान का अनुप्रयोग किया है, अप्लाई किया है। So option number D. List public goods and available in your area. कौन से पब्लिक गुड्स हैं जो कि आपके एरिया में अवेलेबल है, इसकी सूची बनाएं। तो आपने क्या किया, आपने अपने कॉग्निशन का एप्लीकेशन किया है, अप्लाई किया है, ऐसे अवसर मिलेंगे। So option number four. Fifty seven, निम्न में से कौन से प्रश्न विद्यार्थियों की प्रक्रियागत समझ का आकलन करते हैं? अब ये प्रक्रियागत क्या है वो भी देख लो। Which of the following questions access the procedural understanding, मतलब एक प्रोसीजर में होता है, प्रक्रिया मतलब कि ये प्रोसेस पहले आपने सीखा है, देन स्टेप बाय स्टेप उसको बोलते हैं। ठीक है, तो इसमें से देखते हैं कौन सा ऐसा प्रश्न है। पहला लिखा है कि उपभोक्ता फोरम में कोई केस कैसे दाखिल करते हैं, तो ये एक प्रोसीजर है, यहाँ से बच्चा बताएगा कि पहले आपको ये करना है देन ये, तो ये आराम से हम सीख लेंगे, ये तो होगा। ऐसे तीन मार्गों का उल्लेख करो जिसमें कोया जनजाति अपने आसपास के वनों पर निर्भर है। इसमें कौन सा प्रोसीजर आप बच्चे जो है बताएंगे, गलत। राजस्थान के चार जिलों के नाम लिखो जो अपनी सीमाएं पाकिस्तान के साथ साझा कर रहे हैं। इसमें भी कौन सा प्रोसीजर है भाई? हाँ, ये हो सकता है कि मुझे अपना अकाउंट खुलवाना है बैंक में, कैसे खुलवाएंगे, तो उसका एक प्रोसीजर होगा। मुझे कोई केस फाइल करना है, उसका एक प्रोसीजर होगा। अपने क्षेत्र में भौम जल को पुनरुत्थान के संदर्भ में विचार करो और उन, उन विधियों का उल्लेख करो कि कैसे आप दोबारा से भौम जल को जो है ला सकते हैं, तो ये भी होगा। तो से A and D, option number four. Fifty eight देखिए, विभिन्न स्थानों पर पाए जाने वाले जीव जंतु, वनस्पति, लोगों के रहन सहन के तरीके इतने भिन्न क्यों हैं? कुछ एग्जाम्पल दो। ऐसा प्रश्न मैंने बच्चों से पूछा तो मैं उनकी किस योग्यता का मूल्यांकन करना चाहती हूँ, बताइए। क्या मैं बच्चों की जो अनुभव की तुलना करना चाहती हूँ, मैं परिस्थिति का पता लगाना चाहती हूँ, मैं अलग-अलग आंसर चाहती हूँ, या फिर विभिन्न संदर्भों में अवधारणाएं लागू करवाना चाहती हूँ? Apply concept to different context. बताइए मैंने क्या क्वेश्चन पूछा कि अलग-अलग स्थान पर जीव जंतु, वनस्पति, लोग, इनका जो रहन सहन है वो इतना भिन्न क्यों है? तो मैं चाहती हूँ कि बच्चे जो हैं कॉन्सेप्ट को अप्लाई करें डिफरेंट कॉन्टेक्स्ट में, ठीक है। सो ऑप्शन नंबर 4, कोई कंपैरिजन नहीं, कोई स्थिति का पता लगाना नहीं, कोई मैं नहीं चाहती कि अच्छा बच्चे कुछ एकदम अलग ही आंसर दे दे, नहीं, विभिन्न संदर्भों में अवधारणाएं को लागू करवाना चाहती हूँ, ठीक है। अलग-अलग संदर्भ हैं, बच्चे वहाँ पे कॉन्सेप्ट लागू करेंगे। सो ऑप्शन नंबर 4। चलिए ये देखिए, मिडिल स्तर पर एक सामाजिक विज्ञान की शिक्षिका प्राकृतिक वनस्पति और वन्य जीवन का संरक्षण विषय को पूरा करके अपने विद्यार्थियों में सहयोग के कौशल का आकलन करना चाहती है, ठीक है। तो उसके उद्देश्य की पूर्ति निम्न में से किससे सर्वाधिक, मतलब सर्वाधिक होगी? देखो टीचर क्या चाहती है कि बच्चे आपस में हेल्प करें एक दूसरे का। तो आखिर में मैं ऐसा कौन सा काम करवाऊंगी जैसे कि बच्चों के इस कौशल का मैं आकलन करूं कि बच्चे एक दूसरे को सपोर्ट करें। एस्से राइटिंग में कोई नहीं होगा, डिबेट में तो मैं एक दूसरे के अगेंस्ट हो जाते हैं बच्चे कि नहीं नहीं ये मेरा ओपिनियन है, तुम्हारा ये है। कोऑर्डिनेशन में क्वेश्चन पूछूं या फिर समूह में क्लास बनाऊं। मैं क्या करूँगी, ग्रुप में पाँच पाँच का ग्रुप बांट दूंगी कि तुम लोग को एक क्लास बनाना है, तुमको एक क्लास बनाना है। तो यहाँ पर बच्चे क्या करेंगे, एक दूसरे की हेल्प करेंगे, सपोर्ट करेंगे। समझ गए होंगे, इसका 4 ऑप्शन राइट है। चलिए, निम्न में से कौन सा वाक्य इस चारों में से यह दर्शाता है कि विद्यार्थियों ने जनसंख्या पिरामिड अच्छे से समझ लिया है? और ये पता नहीं कितनी बार मैं इसको करा चुकी हूँ, इतनी बार पूछा है कि जनसंख्या पिरामिड क्या दर्शाता है, और मुझे तो अब ये याद हो चुका है कि जनसंख्या का आयु लिंग संगठन का आलेखीय निरूपण, ठीक है, ये दर्शाता है। मतलब मान लो कोई बच्चा ये बोले, जैसे कि मैं क्लास में गई और मैं ये सोचूंगी कि अच्छा मुझे कैसे पता चलेगा कि जनसंख्या पिरामिड स्टूडेंट समझ लिए हैं, तो मैं बच्चों से पूछूंगी कि जनसंख्या पिरामिड क्या दर्शाता है। कुछ लोग बोलेंगे कि एक क्षेत्र का जनसंख्या घनत्व इतना ज़्यादा है कि लोग ऊंची इमारत में रहते हैं।
इट मीन्स कि बच्चों ने नहीं समझा है। बड़े नगरीय क्षेत्र में जनसंख्या वितरण का प्रारूप, ये भी गलत हो जाएगा। छोटे नगरीय व ग्रामीण क्षेत्रों में जनसंख्या वितरण का प्रारूप, ये भी गलत हो जाएगा। बट अगर कोई बोले कि graphical presentation of the age sex composition of a population, मतलब कि मेल कितने हैं, फीमेल कितने हैं, कितने एज के कितने लोग हैं, अगर ये बच्चे बताते हैं इट मीन्स कि वो अच्छे से समझ लिए हैं, ठीक है। So that's why option number two. अगला क्वेश्चन देखिए, कुषाणों ने किन निम्नलिखित शक्तिशाली केंद्रों से शासन किया है? तो एक दो शक्तिशाली केंद्र थे जहां से इसने शासन किया है कुषाणों ने, और वो हैं पेशावर और मथुरा, ठीक है। तो पहले का हो जाएगा दूसरा। दूसरा देखिए, इसमें दूसरे में क्या लिखा है, ए बी और सी को पढ़ो और सही विकल्प का चयन करो। पहला लिखा है कि पूरा पाषाण काल 20 लाख साल पहले से 12,000 साल पहले के दौरान का माना जाता है, सही है। इसको तीन भागों में बांटा गया है, आरंभिक, मध्य और उत्तर पूरा पाषाण युग, ये भी सही है। मानव इतिहास की लगभग 99% कहानी इसी काल के दौरान घटित हुई, ये भी सही है। तो हम जाएंगे 4 के साथ। क्लास पसंद आ रही हो तो लाइक शेयर ज़रूर करें, जिससे कि मोटिवेशन बना रहे <laughs> मेरा भी, ठीक है, क्योंकि कल आपको वैसे भी शॉर्ट नोट्स देना, देना ही है। देन आप यहाँ पर देख सकते हो ए और बी को पढ़ो और सही विकल्प का चुनाव करो। ये हमारा तीसरा है, तो ए और बी, ठीक है। तो चलिए देखते हैं। मनसब मुगलों द्वारा चलाई गई एक श्रेणी व्यवस्था थी जिसके जरिए पद, वेतन, सैन्य उत्तरदायित्व निर्धारित किए जाते थे, सही है। और मनसबदारों की सैन्य उत्तरदायित्व का निर्धारण एक संख्या पर निर्भर था जिसे जात कहा जाता था, ये गलत है। तो ए सही है, बी गलत है। ये पूरा आपका हिस्ट्री से क्वेश्चन पूछ रहा है सब कुछ। निम्न में से किस स्थान पर अशोक के अभिलेख ग्रीक और अरामाइक भाषा में पाया गया? किस स्थान पर अशोक का अभिलेख ग्रीक और अरामाइक लैंग्वेज में पाया गया है? और वो है कंधार, कंधार, ठीक है, पहला। चलिए फाइव क्वेश्चन देखिए, इसमें लिखा है कि गोंड राज्य गढ़कंडंगा में सत्तर हजार गांव थे, इसे उल्लेखित किया गया है। किसमें उल्लेखित किया गया है बताइए? तो इसको अकबरनामा में उल्लेखित किया गया है, याद रखिएगा। जो गढ़कटंगा जो जिसमें सत्तर हजार गांव थे ना, इसको अकबरनामा में दर्शाया गया है। सो ऑप्शन नंबर टू। अब जो सही है वही मैं यहाँ पर आपको बताऊंगी। सिक्स देखिए, एजर्शन रीजन के क्वेश्चन है, जैसा कि आप देख सकते हो, स्थानीय जनजाति लोगों द्वारा पूरी उड़ीसा के जगन्नाथ की काष्ठ प्रतिमा बनाई जाती है। ठीक है, ये बात सही है। जगन्नाथ मूलतः एक स्थानीय देवता थे जिन्हें आगे चलकर विष्णु का रूप मान लिया गया। तो ए और आर दोनों सही हैं और ए आर की जो है सही व्याख्या करता है, तो इसका पहला हो जाएगा। ठीक है, सेवन क्वेश्चन देखिए, इसमें क्या लिखा है, निम्न में से कौन सा कथन बिरसा आंदोलन के विषय में सही है? तो बिरसा के बारे में एक चीज़ तो सही है कि बिरसा ने लोगों को उकसाने के लिए परंपरागत प्रतीकों और भाषाओं का इस्तेमाल किया, और देन आपका बिरसा ने मिशनरी और हिंदू जमींदारों का लगातार विरोध किया। तो आपका बी एंड डी पहला, और बाकी तो गलत है कि बिरसा के अनुयायी को लाल झंडे को बिरसा राज का प्रतीक बनाया गया और बिरसा आंदोलन आदिवासी समाज को सुधारने के विरुद्ध था, ये भी गलत है। इसमें आपका बी सही है और डी सही है। ठीक है, चलिए तो सात का आपका कौन सा है, बी एंड डी। आठवां क्वेश्चन देखिए, ए और बी पे विचार करो, सही का चुनाव करो। लाखों ग्रामीण महिलाएं जो सूत काट कर अपनी आजीविका चला रही थी, वे 19वीं शताब्दी के मध्य तक बेरोजगार हो गई। जी हाँ, 1830 के दशक तक भारतीय बाजार ब्रिटेन में बने सूती कपड़ों से पट गए और 1880 के दशक तक स्थिति यह हो गई थी कि भारत के लोग जितना सूती कपड़ा पहनते थे उसमें से दो तिहाई ब्रिटिश से बना होता था। तो दोनों की दोनों बातें सही हैं और ए का जो कारण है वो बी है, ये बात भी सही है, तो हम जाएंगे फोर के साथ। जिसने एनसीईआरटी पढ़ा है उसे तो मुझे नहीं लगता कि कोई प्रॉब्लम आती होगी कि ये क्यों सही है। ठीक है, क्योंकि एनसीईआरटी में सब कुछ मैंने डिटेल में आपको पढ़ाया हुआ है। कौन सा कथन सही है, नाइन में देखिए, महात्मा गांधी और रविन्द्रनाथ टैगोर ने औपनिवेशिक शिक्षा का विरोध किया। ये आप सभी को पता है कि ये औपनिवेशिक शिक्षा का विरोध कर रहे थे दोनों लोग, इन्होंने समर्थन नहीं किया था। दोनों ने ही विरोध किया तो टैगोर समर्थन कैसे कर सकते हैं, महात्मा गांधी कैसे समर्थन कर सकते हैं, कोई एक ही तो सही हो सकता है। तो इन लोगों ने विरोध किया था औपनिवेशिक शिक्षा का, पहला। दसवां देखिए, प्राचीन ग्रंथों में विधवाओं को जलाने की अनुमति कहीं नहीं दी गई है। यह कथन किस समाज सुधारक के साथ जुड़ी हुई है, बताइए। आपको पता है ना, राजा राम मोहन रॉय ये सती प्रथा का विरोध कर रहे थे, फिर लोग नहीं माने, इन्होंने फिर बोला कि देखो जो प्राचीन ग्रंथ है ना वहाँ पर भी कहीं लिखा नहीं है, तुम लोग क्यों जला रहे हो। और फिर आपको पता है कि ब्रह्म समाज के संस्थापक भी यही हैं, राजा राम मोहन रॉय। आर्य समाज के संस्थापक है हमारे स्वामी दयानंद सरस्वती। तो वैसे इसका राइट आंसर आपको पता ही है क्या होगा, फोर। चलिए इलेवन क्वेश्चन देखते हैं।
भारत में अंग्रेजों के शासन के दौरान कौन से संगठन ने जाति उन्मूलन पर काफ़ी ध्यान दिया था, बताइए। और वो है सत्यशोधक समाज। इसकी स्थापना किसने की है बताइएगा ज़रूर। तो इन्होंने क्या किया था ना, जाति उन्मूलन पर बहुत ज़्यादा ध्यान दिया था, ये जो है संगठन सत्यशोधक समाज। ट्वेल्व क्वेश्चन देखिए, टीपू सुल्तान द्वारा अंग्रेजों का विरोध के संदर्भ में ए और बी के बारे में बताओ, क्या है, सही है ये? टीपू सुल्तान द्वारा अंग्रेजों का विरोध, तो अपनी मृत्यु तक टीपू सुल्तान अंग्रेजों के विरुद्ध लड़ते रहे। उसने अंग्रेजों की सांस्कृतिक परंपराओं का विरोध किया। दोनों की दोनों बातें सही हैं, ठीक है। चलिए थर्टीन क्वेश्चन देखिए, poverty and un British rule in India नामक पुस्तक के लेखक कौन थे? सभी को पता है, दादा भाई नौरोजी, ठीक है। और ये मैंने ऑलरेडी बताया हुआ है। थर्टीन का फोर। फोर्टीन देखिए, किन किन देशों के राजनेता गुट निरपेक्ष आंदोलन का हिस्सा थे? तो आपको पता होना चाहिए कि जो नॉन अलाइंड मूवमेंट था इसमें कौन कौन से देश जो है ना जुड़े हुए थे। तो इसमें क्या भारत था? जी हाँ, युगोस्लाविया भी था, इंडोनेशिया, घाना, मिस्र। यहाँ पर इसमें मैं तो ये बोलूँगी कि बस ये वाला लाइन याद रखना, गलत पे ध्यान बिल्कुल भी मत देना। गुट निरपेक्ष आंदोलन में Bharat, Yugoslavia, Indonesia, Ghana and Egypt ये हिस्सा थे। So first option will be right, ठीक है। चलिए फिफ्टीन क्वेश्चन देखिए, इनमें से किन ग्रहों के चारों ओर छल्ले होते हैं? छल्ले का मतलब रिंग होगा, ऐसे ऐसे। किसके चारों तरफ रिंग्स होते हैं बताइए? जुपिटर, जी हाँ, बृहस्पति, शनि भी है, सैटर्न, यूरेनस भी है। इनके चारों तरफ ना छल्ले बने होते हैं। नेपच्यून के चारों तरफ छल्ले नहीं बना होता है। So that's why option number one, ठीक है ना। तो जब भी आपसे क्वेश्चन पूछेगा कि चारों ओर छल्ले होते हैं किस ग्रह के, तो आपको याद रखना है जुपिटर, सैटर्न, यूरेनस, नेपच्यून नहीं। पहला बृहस्पति, शनि, यूरेनस। चलिए सोलह नंबर का क्वेश्चन देखिए, भारतीय मानक समय किस मानक यामोत्तर पर आधारित है? आपको याद रखना है कि ये साढ़े बयासी डिग्री ईस्ट पे है, ठीक है ना। मानक यामोत्तर है इसका option number third, 82 degree 30 minute east. अगर मैं इसको इंग्लिश में भी दिखाना चाहूँ, जो स्टैंडर्ड मेरिडियन है हमारा, Indian IST is based on the 82 degree 30 minute east, ठीक है।
सेवनटीन देखिए, और ये भी रिपीटेड क्वेश्चन है। आपको पता है ना कि दिन और रात और ऋतु में परिवर्तन किसकी वजह से होता है? मैंने कई बार बताया है, आपका जो दिन और रात होता है वो अर्थ के रोटेशन की वजह से होता है, और जो ऋतुएं होती हैं वो रिवोल्यूशन की वजह से होता है। ठीक है, और कुछ तो देखना ही नहीं है, आपको पता होना चाहिए कि डे और नाइट अर्थ के घूर्णन की वजह से, और जो सीजन्स होते हैं वो चेंज होता है परिक्रमण की वजह से। सो पहला सही है। चलिए अठारह नंबर का क्वेश्चन देखिए, इसमें लिखा हुआ है पृथ्वी लगभग 24 घंटे में अपने अक्ष पर 360 घूम जाती है, तो एक घंटे में वो 15 डिग्री घूमती है। इस प्रकार जब ग्रीनविच में दोपहर के 12 बजते हैं तो ग्रीनविच से 30 डिग्री पूर्व में क्या समय हो सकता है? तो वो होगा दो अपराह्न। ठीक है, पहला हो जाएगा इसमें। एक ही क्वेश्चन ऐसा पूछेगा और बहुत आसान होता है, आप कर लेंगे। नाइनटी नाइनटीन क्वेश्चन देखिए, अंडमान और निकोबार द्वीप समूहों में निम्न में से किस प्रकार के वन पाए जाते हैं? तो आप, आप बताओ कि अंडमान निकोबार द्वीप समूह में क्या डेसिडुअस फॉरेस्ट होता है, मॉइस्ट या फिर ड्राई डेसिडुअस या फिर टेम्परेट? तो देखो भाई, पहले ही बता देती हूँ कि मेरे पास इतने सारे मैसेज आने लगे हैं ना कि मैं रिप्लाई नहीं दे पाती हूँ, तो प्लीज़ आप भी थोड़ा समझा करो। कमेंट सेक्शन में उल्टे पुल्टे कमेंट आ जाते हैं जब रिप्लाई नहीं देती हूँ। आपको भी पता है कि क्लास शूट करने में इतना समय जाता है, सब कुछ अकेले मैनेज करना है, तो इसमें पहले ही मैं सॉरी बोल दे रही हूँ। जो भी चीज़ें होती हैं मैं आपको Telegram पे बता दूंगी, क्योंकि वन बाई वन ना तो इंस्टाग्राम पे रिप्लाई दे सकती हूँ ना ही यूट्यूब पे। कोशिश करती हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा दे सकूँ, तो प्लीज़ उस चीज़ का आप लोग प्लीज़ बुरा मत मानें, पहले ही मैंने डिस्क्लेमर दे दिया है। ठीक है, तो आप मुझे बताओ अंडमान निकोबार द्वीप समूह में किस प्रकार के वन पाए जाते हैं? तो वो होता है मॉइस्ट डेसिडुअस फॉरेस्ट, आर्द्र पर्णपाती वन, केवल पहला है। ठीक है, चलो ट्वेंटी नंबर का क्वेश्चन, इसमें लिखा है ग्रेनाइट ठोस चट्टाने हैं तथा बिल्डिंग बनाने, सजावट, सिलबट्टे होगा ही, आप सभी के घर में सिलबट्टे यूज़ होते हैं, वो जो मार्बल का जो जैसा होता है, हमने कई बार यूज़ भी किया है। तो हम लोग ये तो बात एकदम सही है कि ये सब क्या है, ग्रेनाइट ठोस चट्टाने हैं जो कि अलग-अलग जगह पे प्रयोग में लाया जाता है। पृथ्वी की भूपर्पटी के बहुत नीचे धीरे-धीरे ठंडा होने के कारण ये बड़े दानों का रूप ले लेते हैं। ग्रेनाइट के बारे में बात हो रही है, तो यस पहला हो जाएगा, दोनों सही हैं, एक्सप्लेनेशन भी एकदम सही है। ट्वेंटी वन, देखिए पवन के बारे में आपको सही कथन का चुनाव करना है। आपको पता है ना कि मानसूनी पवनें भी मौसमी पवनों का उदाहरण है और मौसमी पवनें वर्ष भर लगातार निश्चित दिशा में चलती है ना, इसने लगातार जो लिख दिया ना निश्चित दिशा, ये गलत करता है इसको। स्थल व समुद्री समीर स्थायी पवने का उदाहरण है, ये भी गलत है। मानसूनी पवनें मौसमी पवनों का उदाहरण है, केवल यही सही है और हम जाएंगे पहले के साथ। चलिए 22 देखिए, और मैं पहले बता देती हूँ जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं वही कल मैं आपको कराऊंगी, तो ये भी हो सकता है कि वो रिपीटेड क्वेश्चंस ही आएंगे, तो उससे एक तरीके से आपका टेस्ट भी हो जाएगा। ठीक है, चलो कंडेंसेशन के बारे में पूछ रहा है, संघनन के बारे में पूछ रहा है। तो आपको पता है ना कि जलवाष्प जो वाटर वेपर होता है वो, ये वाटर साइकिल से रिलेटेड क्वेश्चन है कि बारिश कैसे होती है। तो पानी जब गर्म होकर ऊपर उठता है और जलवाष्प वाटर वेपर जब यहाँ पे ठंडा हो जाता है तो वहीं बूंद बनकर नीचे आता है, तो बात एकदम सही है। और यहाँ पे जो क्लाउड्स जो होते हैं ना बहुत हैवी हो जाते हैं, इसी वजह से बारिश का रूप ले लेते हैं। तो पहला सही है कि जलवाष्प संघनित होकर ठंडा होकर जल की बूंद बनाते हैं। जब जल की बूंदें इतनी भारी हो जाती हैं कि वायु में तैर ना सकें तभी तो वो बारिश के रूप में नीचे आ जाती हैं। ठीक है, और आकाश में उड़ते हुए जेट हवाई जहाज़ अपने पीछे सफ़ेद पन, सफ़ेद पद जो है वो चिन्ह छोड़ते हैं, क्योंकि इंजनों से निकली नमी जो है ना वो संघनित हो जाती है। बात एकदम सही है, हम जाएंगे 4 के साथ। चलिए 23 देखिए, तिब्बती एंटीलोप का शिकार इसके ऊन सहतूत के लिए किया जाता है क्योंकि, और हमने पढ़ा हुआ है ये क्वेश्चन, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। हमने देखा था ना कि जो एंटीलोप हैं ऊन उनके सहतूत के लिए करते हैं, क्यों, इसका रीज़न भी मैंने आपको बताया था, क्योंकि काफ़ी हल्का होता है वजन में, साथ में बहुत ज़्यादा वार्म करता है। ठीक है ना, वज़न में भी हल्का होगा, बहुत अत्यधिक गर्म करता है ये ऊन, और यह जानवर बहुत अधिक संख्या में पाया जाता है, ये रीज़न नहीं है, तो केवल यही दोनों सही है, ए एंड बी पहला। ठीक है ना, और ये आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है तो इसलिए मैंने पहले ही आपको बता दिया। तो आज के भी क्वेश्चंस, जितना भी तक क्वेश्चन CTET ने पूछा है वो सभी का मिक्सचर है ये। ठीक है, चलो 24 देखो, देखिए रिन्यूएबल रिसोर्सेज की बात हो रही है, जो जिसे हम दोबारा से बना सकते हैं, नवीकरणीय संसाधन, ये असीमित होते हैं और इन पर मानवीय क्रियाओं का प्रभाव नहीं होता है। देखो कितनी गलत चीज़ लिख दी कि ये तो जो रिन्यूएबल रिसोर्सेज अनलिमिटेड है और इसका कोई इफेक्ट नहीं होगा ह्यूमन एक्टिविटीज़ पे। क्या ये सही है? एकदम गलत।
Renewable resources get replenished quickly as compare to non renewable resources. अनवीकरणीय संसाधन की तुलना में नवीकरणीय संसाधन जल्दी पुनः परित हो जाते हैं। यस, मतलब वो जल्दी रिप्लेनिश्ड हो जाते हैं, तो ये तो बात सही लिखा था, बट ये लिख रहा है कि अनलिमिटेड है, असीमित है, ये तो एकदम से गलत है, केवल बी सही है आपका, ऑप्शन नंबर फोर। चलिए ट्वेंटी फाइव और टैग वर्ड्स और मैंने जो तुक्का वाली वीडियो बनाई है प्लीज़ वो ज़रूर देखना, वहाँ से आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। ट्वेंटी फाइव देखिए, शैलों से खनिज को बाहर निकालने की प्रक्रिया का क्रम क्या होगा? मतलब जो शैल होते हैं ना, उनको सबसे पहले किस तरीके से बाहर निकालते हैं, प्रोसीजर क्या है। अगर आप पृथ्वी की सतह से उसकी आंतरिक तहों तक जा मतलब तक जाते हैं, ये हमारी पृथ्वी की सतह है और हम यहाँ से आंतरिक तक जाएंगे तो क्या प्रोसीजर होगा ये आपको बताना है। तो सबसे पहले हम आखनन करेंगे, सी तो पहले होगा ना, बिना आखनन के आप कैसे चले जाएंगे अंदर, ये सब खत्म। उसके बाद से आप विवृत खनन करोगे, then आप कूप की खनन करोगे, तो इस तरीके से आपका पहला सही हो जाएगा। जैसे कि आप इंग्लिश में भी देख सकते हो, what will be the sequence of the process of taking out minerals from rocks. Rock से मिनरल बाहर निकालना है तो क्या आप करेंगे, if you move from earth surface to inner layer, अगर आप अर्थ सरफेस से अंदर जाना चाहते हैं तो क्या प्रोसीजर होगा। सबसे पहले हम खनन करते हैं, क्वेरिंग, देन हम माइनिंग करते हैं, लास्ट में आप साफ्ट, एक मिनट एक मिनट, सबसे पहले हम क्वायरिंग करेंगे तो ये सब खत्म हो जाएगा, सी होगा। उसके बाद से हम ओपन कास्ट माइनिंग करते हैं, देन हम लास्ट में सॉफ्ट माइनिंग करते हैं, कैप, ठीक है। फर्स्ट ट्वेंटी सिक्स देखिए, जो आपकी शिफ्टिंग कल्टीवेशन है उससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछा है। जो शिफ्टिंग कल्टीवेशन है, स्थानांतरित कृषि, इसके बारे में क्या ये भारी वर्षा वाले क्षेत्र हैं? यस। यह तीव्र पुनर्जनन वाले क्षेत्रों में प्रचलित होती है, ये भी बात सही है। इसे कर्तन एवं दहन कृषि के नाम से भी जाना जाता है, ये भी सही है। तो ए, बी तथा सी तीनों के तीनों ऑप्शन सही है। चलिए ट्वेंटी सेवन देखिए, घास के मैदान से क्वेश्चन आता ही है और लिखा भी हुआ है कि अगर आप कक्षा में प्रेयरी और वेल्ड पर परिचर्चा करते हैं तो आप विश्व मानचित्र पर किस क्षेत्र को अंकित करेंगे। सिंपल सा चीज़ पूछ रहा है कि प्रेयरी के घास के मैदान और वेल्ड किस देश में पाए जाते हैं, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है और ये हमारा ट्वेंटी सेवन है। तो प्रेयरी कहाँ पे है और वेल्ड ये आपको बताना है। तो प्रेयरी आपका हो गया कनाडा और वेल्ड हो गया आपका दक्षिण दक्षिण अफ्रीका, ठीक है। सो ऑप्शन नंबर फोर याद कर लीजिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ट्वेंटी एट, देखो 28 में क्या है, स्टीरियोटाइप से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा है कि रूढ़िवाद धारणाओं के बारे में बताओ और सही विकल्प का चयन करो। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, जो रूढ़िवाद धारणाएं होती हैं हमें प्रत्येक व्यक्ति को अनोखे और अलग व्यक्ति जिसके पास खास गुण व क्षमताएं हो सकती हैं के रूप में देखने से रोक देती हैं। जी हाँ, मतलब हमने क्या किया, सबको एक में ही लपेट दिया। हम ये देख ही नहीं रहे हैं कि हर व्यक्ति कितना यूनिक है, कितना अलग है, हम देख ही नहीं पाते हैं। क्यों? क्योंकि हमारी सोच ही है इस रूढ़िवादी। रूढ़िवादी धारणाएं बड़ी संख्या में लोगों को एक ही प्रकार के, अभी मैंने बोला ना, एक ही प्रकार के हम इमेज में सभी को जड़ देते हैं कि नहीं सभी लड़के ऐसे होते हैं, सभी लड़कियां ऐसे होती हैं। रूढ़िवादी धारणाओं का हम सब पर प्रभाव पड़ता है क्योंकि इनके चलते हम उन कामों को करने का, हमें उन कामों को करने का मौका मिलता है जिनमें हम अच्छे हैं। ये तो गलत हो गया, बल्कि हम वो काम कर ही नहीं पाते हैं जिनमें हम अच्छे होते हैं, क्योंकि हम रूढ़िवाद सोच बहुत हावी हो जाती है। तो सी गलत है, ए बी सही है। ठीक है, 29 देखिए, इसमें लिखा हुआ है कि निम्नलिखित क्षेत्रों में से उन क्षेत्रों की पहचान करो जहां अतीत में आए अरबी और चीन के व्यापारियों के उल्लेखनीय सांस्कृतिक प्रभाव है। कहाँ पर आए थे अरबी और चीन के व्यापारी, ये आपको बताना है। तो अरबी और चीन हमने पढ़ा था केरल और लद्दाख में आए थे। ठीक है, चीन के व्यापारी, तो ऑप्शन नंबर 2। ये देखिए हमारा 30, भारत के राष्ट्रपति का चुनाव किसके द्वारा होता है बताइए। The president of India is elected by, इनका इनडायरेक्ट इलेक्शन होता है बाय द इलेक्टोरल कलीग। ठीक है ना, निर्वाचक मंडल द्वारा अप्रत्यक्ष चुनाव होता है, याद रखना, कई बार पूछा हुआ है। चलिए थर्टी फर्स्ट देखिए, हमारा संविधान यह सुनिश्चित करता है कि शासन की व्यवस्था केवल कुछ विशेषाधिकृत लोगों को सम्मिलित नहीं करती जो सभी के लिए निर्णय ले। यह सरकार के विभिन्न स्तर हैं जो संविधान से ही अपनी ताकत और अधिकार प्राप्त करते हैं। तो आखिर में यह भारतीय संविधान की किस चीज़ की व्याख्या कर रहा है, किस विशेषता की व्याख्या कर रहा है? हम केवल कुछ प्रिविलेज लोगों के लिए डिसीजन नहीं लेते हैं, आपको ही पता है, इसलिए हमारा गवर्नमेंट अलग-अलग स्तर पे है, डिफरेंट लेवल पे है। तो ये हमारे किस अथॉरिटी की बात हो रही है आप बताइए। तो ये इसको हम क्या कहते हैं, इसको हम कहते हैं फेडरल, फेडरलिज्म, संघवाद। ठीक है, सो ऑप्शन नंबर 1 संघवाद की व्याख्या कर रहा है।
चलिए अगला देखिए, इनमें से कौन सी स्थिति भारत के एक शहर में आए प्रवासी मजदूर की अवस्था को सबसे करीब से दर्शाती है? माइग्रेंट्स वर्कर की जो अवस्था है ना, इनमें से कौन सबसे अच्छे से दर्शा रहा है, सबसे करीब से? तो देखते हैं, बाबू शहर के मुख्य बाजार में एक पक्का माइग्रेंट, आपको पता है ना, जैसे कुछ लोग दुकान खोलने, बिजनेस करने एक जगह से दूसरे राज्य में जाते हैं, तो अब जो पक्का दुकान का मालिक है, हर पूरे वर्ष कमा रहा है, ये थोड़ी ना प्रवासी होते हैं। प्रवासी का मतलब ही होता है पलायन। राजन एक ठेले पर दिन में सामान बेचता है और रात होने पर उसी में सो जाता है, क्योंकि इसके पास पक्की दुकान नहीं है, ये कहीं और राज्य से आया है, घर भी नहीं है, जहाँ सामान बेचता है वहीं पर सो जाता है, और यही इसका राइट आंसर है। जो एक नए शॉपिंग मॉल में ब्रांडेड कपड़ों का शोरूम खोलता है, ये थोड़ी ना होगा। वीना एक अनधिकृत बस्ती में एक दंत चिकित्सालय चलाती, ये भी नहीं है। समझ में आ गया ना, सबसे करीब से कौन सा दर्शा रहा है? Option number two. Thirty three देखिए, पुटिंग आउट सिस्टम मैंने आपको ऑलरेडी बताया हुआ है क्या होता है, और हमारा ये थर्टी थ्री आप देख सकते हैं। पुटिंग आउट सिस्टम के बारे में पूछ रहा है कौन सा सही है, तो आपको पता होना चाहिए कि इसमें व्यापारी कच्चा माल देता है और उसे तैयार माल प्राप्त होता है, और इसमें बुनकर अधिकतर अपने घर या कार्यशाला में कार्य करते हैं, ये भी सही है, इसी को बोलते हैं putting out system. B and C, यह व्यवस्था भारत में बड़े उद्योगों में प्रचलित है, ये गलत है, ये दोनों सही है। थर्टी फोर देखिए, एक विरोध प्रदर्शन के दौरान पुलिस द्वारा हेक्टर पीटरसन की हत्या की घटना किस ऐतिहासिक संघर्ष से जुड़ा हुआ है? बताइए। क्या वो रंग भेद के खिलाफ संघर्ष जो अमेरिका में उससे है, नेपाल के राजतंत्र के खिलाफ से है, या फिर दक्षिण अफ्रीका में रंग भेद नीति के खिलाफ संघर्ष से है, या फिर अल्जीरिया में उपनिवेशवाद के खिलाफ संघर्ष? याद रखिएगा विरोध प्रदर्शन की बात हो रही है, हेक्टर जो पीटरसन की हत्या की घटना उससे रिलेटेड है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा struggle against apartheid in South Africa, option number third. चलिए थर्टी फाइव, कुछ कुछ क्वेश्चंस तो बहुत रिपीटेड हैं, वो भी मैंने शामिल किया हुआ है। हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम हमने पढ़ा हुआ था दो हज़ार पाँच, जिसमें बेटियां भी अपने फादर के जो भी प्रॉपर्टीज़ है उनको उसमें अधिकार मिलता है। तो निम्न में से किस कारण हेतु लैंगिक समानता की ओर एक कदम है? लैंगिक समानता का मतलब आपको पता ही है, कि आज भी अगर एक लड़की की शादी हो जाती है तो उसको अपने फादर के जो भी प्रॉपर्टी है उसमें कुछ भी नहीं मिलता है, तो वो इनइक्वालिटी थी। लैंगिक समानता का मतलब ये है कि अब लड़कियों को भी अपने फादर के प्रॉपर्टी में से हिस्सा मिल सकता है, अधिकार है उनका, ठीक है। तो समानता की बात हो रही है तो बेटियों को विवाह के बाद भी पैतृक कुल नाम रखने का अधिकार, ये कौन सा समानता है? बेटियों को पिता की संपत्ति पर अधिकार दिलाता है, ये है। सबसे बड़ी संतान लड़का या लड़की को उत्तराधिकारी मानो, ये तो हो ही नहीं सकता। केवल आ गया तो मैं इसको पढ़ूंगी भी नहीं क्योंकि केवल वाले ऑप्शंस गलत होते हैं, क्वेश्चन पॉजिटिव में पूछा है इसलिए। So that's why option number two, it recognise the right of daughter to father's father's property. So option number two. चलिए थर्टी सिक्स देखिए। आपको पता है कि हम लोग सेलिब्रेट करते हैं ना रिपब्लिक डे, तो क्या किस चीज़ को याद करने के लिए हम लोग गणतंत्र दिवस मनाते हैं बताइए? 26 जनवरी 1950 को हमारा संविधान लागू हुआ था और उसी की याद में हम मनाते हैं। एनफोर्समेंट ऑफ द संविधान, हाँ, संविधान के लागू 26 जनवरी 1950 को हुआ था, तो संविधान के लागू होने में गणतंत्र दिवस हम मनाते हैं उसी की याद में, ठीक है। चलिए थर्टी सेवन देखिए, राम्या एक बेकरी में सहयोग कर्मी के रूप में काम करती है। उसे उसके मालिक का महंगा मोबाइल फ़ोन चुराने के झूठे आरोप में अभियुक्त बनाया जाता है, परंतु वह अपनी खराब आर्थिक स्थिति के चलते अपने बचाव के लिए वकील नहीं रख पाती है। आखिर में उस केस को कौन लड़ेगा? इसके लिए हमारे भारतीय संविधान में भी एक चीज़ बनाई गई है कि अगर आप वकील नहीं रख सकते हो तो आपको वकील मिल जाएगा, ठीक है। तो उसके केस का प्रतिनिधित्व करने के लिए भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अनुसार उसको वकील मिलेगा? तो वो होता है हमारा आर्टिकल थर्टी नाइन ए। कोई गरीब है, उसको झूठे केस में फंसाया जा रहा है, वो अपना बचाव नहीं कर पाएगा क्योंकि उसके पास पैसे नहीं है, तो उसको वकील मिलेगा किसके अकॉर्डिंग? आर्टिकल थर्टी नाइन ए, ठीक है। चलिए थर्टी एट देखिए, ऊपरी न्यायालय के फैसले नीचे की सारी न्यायालयों को मानने होते हैं। सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला आएगा उसको हाई कोर्ट, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट सभी को मानना है, क्योंकि हमारा भारत के पास एक एकीकृत न्यायिक व्यवस्था है, सब एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। सो दैट्स वाई हमारा फर्स्ट ऑप्शन सही है। चलिए थर्टी नाइन देखिए, और ये भी क्वेश्चन पूछा हुआ है।
देखो ए बी सी पे विचार करो। तवा मत्स्य संघ का गठन तवा बांध के निर्माण के खिलाफ हुआ था, गलत। समर्थन में हुआ था, गलत हो गया। तवा मत्स्य संघ का संगठन एमपी मतलब मध्य प्रदेश के जंगल निवासियों के जीवन निर्वहन के लिए बांध पर मछलियां पकड़ने के काम को जारी रखने के अधिकार की रक्षा के लिए हुआ था, एकदम सही। तवा मत्स्य संघ मछुआरों को ऋण भी देने की व्यवस्था करता है, ये भी सही है। तो B and C option number third. चलिए फोर्टी क्वेश्चन देखिए, चालीस। देखिए लिखा हुआ है जनजातीय भाषाएं जो होती हैं ना, ट्राइबल लैंग्वेज, उसके बारे में कथन पढ़ो और बताओ। आपको पता है कि संथाली भाषा का अपना बड़ी मात्रा में प्रकाशन होता है, जिनमें इंटरनेट पर पत्रिकाएं भी शामिल हैं, एकदम सही है। जनजातीय भाषाएं संस्कृत से बिल्कुल अलग होती हैं और संभवतः उतनी ही पुरानी हैं। दोनों के दोनों ऑप्शन सही हैं, both A and B are true. ठीक है, चलिए फोर्टी वन पे है और ये हमारा है मैच ऑफ द फॉलोइंग. देखो इसमें आपका ये सामाजिक विज्ञान के अधिगम के तरीके हैं और यहाँ पे अर्थ है, तो इसमें से क्या किसका अर्थ होगा ये आपको बताना है। ठीक है, जैसे कि व्यवहारवादी का क्या अर्थ होता है, रचनावादी का, बहुविषयक का, अंतर्विषय का क्या अर्थ होता है। तो पहले एक बार पढ़ लेते हैं। समाकलित ज्ञान में सहायता करना, सीमित कौशल और तथ्यों का संचय, विषय हमेशा स्वतंत्र होते हैं, अधिगमकर्ता केंद्रित और प्रासंगिक। तो बताइए, आपको पता है जो व्यवहारवादी होते हैं वो सीमित कौशल और तथ्यों का संचय होते हैं, तो एक का दूसरा खत्म। रचनावादी आपको पता ही होगा कि रचन, रचनावादी का मतलब होता है अधिगमकर्ता केंद्रित होता है और रेलेवेंट होता है, कुछ भी नहीं होता, रेलेवेंट होता है, प्रासंगिक होता है। देन आपका सी आपको पता ही है, बहुविषय का मतलब क्या हुआ कि विषय हमेशा स्वतंत्र होते हैं, और डी अंतर विषय साम, समाकलित ज्ञान में सहायता करना। सो दूसरा सही हो जाएगा। इंग्लिश भी एक बार देख लीजिए। जो बिहेवियरिस्ट होते हैं वो accumulation of finite sets of skill and facts, ठीक है। इसमें दूसरा है कंस्ट्रक्टिविस्ट जो होते हैं वो लर्नर सेंटर होता है, वो कॉन्टेक्चुअल होता है। मल्टी डिसिप्लिनरी मैंने आपको बताया ही हुआ है कि ये डिसिप्लिन रिमेन इंडिपेंडेंट और इंटरडिसिप्लिनरी फैसिलिटेट इंटीग्रल नॉलेज, ठीक है। तो दूसरा हो गया, दूसरा हो जाएगा। फोर्टी टू देखिए, निम्न में से कौन सा शब्द इतिहास में पूरा स्थल, पूरा स्थल का मतलब क्या होता है? साइट, इसके बारे में सही व्याख्या है। तो देखो पूरा स्थल के बारे में होता है कि जहाँ पर आपको औजार, बर्तन, इमारत, इनके अवशेष मिलते हैं, उसे बोलते हैं पूरा स्थल। वह स्थान जहाँ पत्थर के औजार का निर्माण होता है नहीं, जहाँ पे आखेटक खाद्य नहीं, जहाँ पे प्राचीन इंजीनियरिंग कार्य के अवशेष मिलते हैं नहीं। पूरा स्थल का मतलब होता है जहाँ पर आपको टूल्स मतलब पॉट्स हो गए, बिल्डिंग्स हो गए, इन सभी से सभी के कुछ आपको अवशेष मिलते हैं। सो, दूसरा सही हो जाएगा। फोर्टी थ्री देखिए, एक शिक्षिका अपने विद्यार्थियों के साथ अल्पसंख्यक समुदाय के जो माइनॉरिटीज़ हैं, कम्युनिटी जो है माइनॉरिटी कम्युनिटी, उनके बारे में मतलब उनके जीवंत अनुभव के बारे में चर्चा करना चाहती है। तो इसमें से कौन सी रणनीति जो है ना वो सबसे बेस्ट होगा? देखिए ये क्वेश्चन मैंने आपको पहले ही बताया है कि ऐसी चीज़ों में कभी भी आपको ऐसी चीज़ें नहीं दिखानी है कि जिससे बच्चों को कुछ समझ में ना आए। फॉर एग्जाम्पल मुझे जैसे कि मुझे एनिमल्स पढ़ाना है, एनिमल्स के बारे में कुछ भी, मैं फील्ड विजिट कराऊंगी, ना कि क्लास में नाटक करवा दूं। सेम वैसे ही हमको जीवंत अनुभव चाहिए अल्पसंख्यक समुदाय का, तो इस पर चार्ट बना देना सही नहीं होगा अल्पसंख्यक के लिए, ना ही कोई डेटा आप इकट्ठा करके दिखा दो। और एक फीचर फिल्म जिसमें एक अल्पसंख्यक किरदार है, ये भी नहीं सही होगा। अल्पसंख्यक प्रभुत्व वाले, ठीक है, अल्पसंख्यक प्रभुत्व वाले क्षेत्र में लोगों की दैनिक गतिविधियों पर एक प्रस्तुतिकरण दिखाइए, एक प्रेजेंटेशन दिखाइए, लोगों की डेली एक्टिविटीज़ जो माइनॉरिटी हैं, ठीक है। तो अगर आप डेली एक्टिविटीज़ दिखाएंगे तो आप उनका जीवंत अनुभव ही तो दिखा के बारे में चर्चा कर पाएंगे ना। सो इसलिए फोर ऑप्शन सही है। फोर्टी फोर देखिए, प्रारंभिक शिक्षा एलिमेंट्री स्कूल की बात हो रही है कि विद्यार्थियों को जाति आधारित भेदभाव के मुद्दे से परिचित कराना है कि देखो लोग जाति में कितना भेदभाव करते हैं, तो इसके लिए हम किस संसाधन का प्रयोग कर सकते हैं? क्या हम अभिलेख का प्रयोग करेंगे अशोक के स्तंभ पर लिखा हुआ? बिल्कुल भी नहीं। ना तो मैं कोई आरक्षण नीति, नीति पर लेख लिखवाऊंगी, ना ही कोई मैं घोषणा पत्र दिखाने जा रही हूँ। मैं क्या करूँगी ना, भीमराव अंबेडकर जी का जो बचपन का अनुभव है उसके वृत्तांत को दिखाऊंगी, उसके नैरेटिव को समझाऊंगी, क्योंकि आपको पता है कि बचपन में भीमराव अंबेडकर जी के साथ कितना भेदभाव हुआ, उसके बावजूद भी उन्होंने हमारा संविधान लिखा है। तो ये सबसे बेस्ट होगा। तो बहुत आसान था फोर।
45 देखिए, एक इतिहास की अध्यापिका मौर्य राजवंश का उदय इस विषय को अपने विद्यार्थियों को पढ़ाना चाहती है, तो इनमें से कौन सी शिक्षण सहायक सामग्री का इस्तेमाल उसको करना चाहिए, बताइए। क्या उसको कंपैरेटिव टाइमलाइन को करना चाहिए, लाइन ग्राफ का यूज करना चाहिए, या फिर प्रोग्रेसिव टाइमलाइन का, या फिर दंड बार ग्राफ का? क्या चीज़ यहाँ पर वो करना चाहती है? मौर्य राजवंश का उदय कैसे वो आगे हुआ था, तो सबसे बेस्ट होगा ना प्रोग्रेसिव टाइमलाइन, तो 45 का 3 हो जाएगा। हम इसका इस्तेमाल करेंगे क्योंकि हमको उदय दिखाना है, ना तो कम, ना कि कंपेयर करना है, ठीक है। चलिए अभी बहुत क्वेश्चन बाकी है तो आराम से इसको ज़रूर देखें। 46 है, अ, विविधता से रिलेटेड क्वेश्चन पूछ रहा है, डाइवर्सिटीज़। तो विविधता के बारे में पढ़ाने के लिए हम जो है डॉक्यूमेंट्रीज जो होते हैं रेलेवेंट है, अगर शिक्षक इसका प्रयोग किसके लिए करता है, डाइवर्सिटी पढ़ाने के लिए जो डॉक्यूमेंट्रीज काफ़ी रेलेवेंट होता है, तो इसमें से किस चीज़ के लिए, ये आपसे पूछ रहा है। बच्चों के मनोरंजन के लिए बिल्कुल भी नहीं, अन्य अपने जीवन में कैसे जीते हैं उनको अजीब तरीके से दिखाने के लिए नहीं, ना ही व्याख्यान विधि की एक रास्ता को भंग करने के लिए, मतलब ये बिल्कुल भी नहीं होगा। देखो हमको डॉक्यूमेंट्रीज किसके लिए दिखानी चाहिए, एक अनजान भौगोलिक स्थान में जीवन के अनुभव उपलब्ध कराने, providing experience of life in an unfamiliar geographical space. So इसका पहला सही हो जाएगा, ठीक है। 47 देखिए, देखो इसमें लिखा हुआ है कि एक सातवीं कक्षा की सामाजिक विज्ञान अध्यापिका अपने विद्यार्थियों को ग्राम पंचायत के दफ्तर के दौरे पर ले जाती है, ठीक है। तो इस शिक्षण विधि के क्या फ़ायदे हैं? क्लास 7 की एसएसटी की टीचर अपने बच्चों को क्लास के ग्राम पंचायत के दफ-, दफ्तर पे घुमाने लेकर जाती है, तो इससे क्या फ़ायदा हो सकता है? सबसे पहले तो बच्चों को प्रत्यक्ष जानकारी मिलेगी, फिर हम उस सब इससे हटकर भी कुछ अतिरिक्त जानकारी देने का एक प्रभावी तरीका हो सकता है। स्कूली जीवन का सामुदायिक जीवन से हम एक तरीके से कांटेक्ट स्थापित कर सकते हैं, संपर्क, ये भी होगा तीनों के तीनों। घटनाओं और घटनाक्रम को दर्ज करने की रूपरेखा, जी नहीं, रूपरेखा बनाने के लिए नहीं कर रहे हैं हम, हम बच्चों को इन्फॉर्मेशन देना चाहते हैं। सो ए बी एंड सी दूसरा।
फोर्टी सेवन भी हो गया और ये हमारा फोर्टी एट है। निम्न में से कौन सी शिक्षण विधि जेंडर सेंसिट सेंसिटिव सेंसिटिव, ठीक है, जेंडर संवेदीकरण को पढ़ाने के लिए बेस्ट है? बताइए, इसमें से कौन सी शिक्षण विधि जो है वो जेंडर संवेदनशील को, संवेदीकरण को पढ़ाने के लिए बेस्ट है? डिस्कशन, डिमॉन्स्ट्रेट, लेक्चर, क्वेश्चन। देखो, जब भी आपको ना जेंडर संवेदीकरण, सेंसिटिव कुछ मुद्दे होते हैं, उसको पढ़ाने के लिए सबसे बेस्ट होता है डिस्कशन। इसमें हमको ना एक दूसरे के मतलब क्लास में बच्चों के ओपिनियंस पता चलेंगे। अब मान लो आपने केवल डिमॉन्स्ट्रेट कर दिया, इसमें क्या ओपिनियंस पता चलेगा? आप केवल लेक्चर दे के चले गए, आपने क्वेश्चन आंसर पूछ लिया, ये बेस्ट तरीका नहीं है ना जेंडर से रिलेटेड क्वेश्चंस के लिए, तो इसलिए पहला सही होगा। फोर्टी नाइन देखिए, निम्न में से कौन सी रणनीति विद्यार्थियों में आलोचनात्मक क्रिटिकल थिंकिंग को प्रमोट करने के लिए बेस्ट है? तो चलो देखते हैं। विद्यार्थियों से सभी सूचनाओं को सत्य समझकर, मतलब बच्चे जो भी बोल रहे हैं उसको आप सत्य समझकर एक्सेप्ट कर लो, बिल्कुल भी नहीं। क्रिटिकल थिंकिंग का मतलब ये नहीं होता है। विद्यार्थियों से अध्यापक के सारे मतों को, मतलब स्टूडेंट्स ना टीचर्स के सारे ओपिनियंस को एक्सेप्ट करें, ये भी गलत। विद्यार्थियों को पक्षपात पहचानने में मदद करो, मतलब कि बायस, विद्यार्थियों assisting students to recognise bias, biasness, ये तो बिल्कुल भी नहीं होगा। विद्यार्थियों की परिस्थिति को सिर्फ एक नज़रिया से देखना सिखाना। एक मिनट एक मिनट, यहाँ पे कुछ गलत हो गया है। देखिए यही होता है, मैं जैसे कि अभी मैं क्वेश्चंस को पूरा पढ़ रही थी और मैंने इस चीज़ पे ध्यान नहीं दिया कि नेगेटिव वे में नहीं पूछ रहा है, पॉजिटिव वे में पूछ रहा है। कई बार ऐसा होता है। और जैसे मैं इस क्वेश्चंस पे गई, मुझे लगा कि यस, इसको मैंने गलत तरीके से पोर्ट्रे कर दिया। देखिए आलोचनात्मक सोच की बात हो रही है ना, तो विद्यार्थियों को परिस्थिति को सिर्फ एक नज़रिए से देखना नहीं सिखाना चाहिए, कई नज़रिए से देखना सिखाना है। पहला भी नहीं होगा, पहला भी नहीं होगा, दूसरा भी नहीं होगा, फोर भी नहीं होगा। और ये जो है तीसरा, जो कि मैंने जल्दी में गलत बोल दिया था कि विद्यार्थियों को पक्षपात पहचानने में मदद करो। मतलब कि होता है कई बार कि कोई किसी के साथ, आपने देखा होगा कि बहुत बायस तरीके से बिहेव करते हैं लोग, चाहे वो कास्ट वाइज हो, चाहे वो रिलीजन वाइज हो। तो हमको बच्चों को इस चीज़ में जो है ना प्रमोट करना है, अप्रिसिएट भी करना है, आगे उनको लेकर जाना है कि तुम पहचान पाओ कि क्या किस तरीके से पक्षपात होती हैं। ये आलोचनात्मक सोच सोच को प्रोत्साहित करने में इसलिए मदद करेगा क्योंकि इससे रिलेटेड हम बहुत सारे बच्चों से प्रश्न पूछेंगे, देन उनका ओपिनियन आएगा और इस वे में बच्चे पक्षपात को पहचान पाएंगे। सो तीसरा सही होगा, ठीक है। तो एक तरीके से यहाँ पर आप मेरी इस गलती से भी सीख सकते हैं कि आपको क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना है और ऑप्शंस को भी। कई बार हमारे दिमाग में कुछ और होता है और हम गोला कुछ और बना के चले आते हैं, ठीक है।
चलिए फिफ्टी क्वेश्चन देखिए। निम्न में से कौन सी सामाजिक विज्ञान शिक्षण विधि विद्यार्थियों की प्रस्ताव करने की, तार्किक बहस करने की, जवाबी तर्क देने की और तथ्यों विचारों को प्रस्तुत करने की क्षमता को विकसित करता है? और वो होता है डिबेट। मैंने हमेशा से बताया है, हमें डिबेट करने से बच्चों के क्वेश्चंस, बच्चों के क्वेश्चंस आंसर, बच्चों का जो रीजनिंग होती है, जो उनके विचार होते हैं, इन सभी को जानने का, का मदद जानने आ, हम इन सभी को जान पाते हैं। साथ में बच्चों को काफ़ी हेल्प मिलती है, हम बच्चों की इस क्षमता को भी विकसित कर सकते हैं। और इसका एग्जाम्पल हो सकता है वाद विवाद। पहला, बहुत सारे क्वेश्चंस हम करने वाले हैं, ठीक है, ऑलरेडी मैंने बहुत सारे क्वेश्चंस कराई दिए हैं। फिफ्टी वन देखिए, सामाजिक विज्ञान की एक शिक्षिका अपनी कक्षा में शैली की विशेषताएं विषय शुरू कर रही है। मतलब कि a social science teacher in elementary classroom want to introduce features of different type of rock, मतलब अलग अलग टाइप्स के जो रॉक होते हैं वो शुरू कर रही है। तो इसमें से कौन सी गतिविधि उसके उद्देश्य के लिए सबसे इंपॉर्टेंट है? चलिए देखते हैं। हम क्या करेंगे, पृथ्वी की परत को दर्शाने वाला एक मॉडल दिखा देंगे। क्या ये बेस्ट होगा? बिल्कुल भी नहीं। पाठ्य पुस्तक में जो चीज़ें दी गई हैं आप उसी को पढ़ा दो, समझा दो, गलत। बच्चों को बोलो कि तुम आसपास से जो भी रॉक्स हैं उसको इकट्ठा करो, ये भी नहीं हो सकता है, ठीक है। विभिन्न प्रकार की सेलों को लाना, मतलब मैं अलग अलग टाइप के सेल को लेकर जाऊंगी, इनका प्रयोग इन सेलों की विशेषताओं को पहचानो तथा तुलना करने में मदद करना, ये सबसे बेस्ट है और ये एक्टिविटी मैं करा सकती हूँ, ठीक है। सो ऑप्शन नंबर फोर। 52, भारत के तटीय स्थल रूप पढ़ाते हुए राजस्थान के शिक्षक किस शैक्षणिक समस्या का सामना कर सकते हैं? मतलब हमको डिस्कस करना है कोस्टल लैंडफॉर्म्स के बारे में। तो जो राजस्थान का टीचर होगा ना, उसको कौन सी पैडागॉजिकल इशूज़ हो सकती हैं, प्रॉब्लम हो सकती है। तो छात्रों के लिए संदर्भ बनाने में, बच्चों के लिए एक, देखो कोई भी चीज़ पढ़ाने से पहले हमको बच्चों के लिए कॉन्टेक्स्ट को बिल्ड करना पड़ता है। तो यस, इसमें इनको प्रॉब्लम हो सकती है। प्रिंट रिसोर्स उपलब्ध कराने में कोई दिक्कत नहीं आएगी, ना तो छात्रों के मूल्यांकन करने में, ना ही अपना सिलेबस कंप्लीट कराने में। एक चीज़ का प्रॉब्लम हो सकता है कि वो छात्रों के लिए संदर्भ ना बना पाए, ठीक है ना, कोस्टल लैंडफॉर्म्स। और ये क्यों, इसका रीज़न मैंने आपको पहले भी बताया हुआ है, तो जो जानता है वो बताए ऐसा क्यों, क्यों राजस्थान के टीचर को प्रॉब्लम होगी। इंडिया का मैप आपने देखा ही है, कोस्टल एरियाज़ ये वाले साइड के होते हैं ना, आपको पता है गुजरात हमारा कोस्टल एरियाज़ है, उस राजस्थान क्या ये कोस्टल एरियाज़ है? नहीं है, इस वजह से उसको प्रॉब्लम हो सकती है, ठीक है। तो पहला 52, 53, सामाजिक विज्ञान पाठ्यचर्या में निम्न में से कौन सी विद्यमान बाधाएं हैं, मतलब कोई हिंड्रेंस है क्लास एसएसटी के करिकुलम में, करिकुलम में कौन सा हो सकता है? एक तो ये है कि जो विद्यालयों में जो विद्यमान शिक्षण जो शास्त्री हैं वो प्रथाएं, existing pedagogical practices in schools, ये हो सकता है, ठीक है। फिर हमेशा से एक तरीके का दबाव रहता है कि आपको अच्छा प्रदर्शन करना है, आपको ज़्यादा मार्क्स लेकर आना है, ये भी होती हैं बाधा। वैज्ञानिक अन्वेषण कौशल निर्माण का अभाव, क्या ये भी बाधा होती है? आप बताइए। Lack of scientific inquiry and skill building, ये नहीं है, ठीक है। तो सामाजिक विज्ञान पाठ्यचर्या में कौन सी विद्यमान, मतलब ऑलरेडी कौन सी बाधाएं हैं, ये थोड़ी ना ऑलरेडी मतलब पहले से विद्यमान है। तीसरा तो बिल्कुल भी नहीं है पहले से, तो आपका केवल ए एंड बी पहला। चलिए 53 भी हो गया। 54 देखिए, प्रारंभिक विद्यालय के छात्रों के समक्ष भारत के राष्ट्रीय आंदोलन की चर्चा के लिए कौन से स्रोत का हम उल्लेख कर सकते हैं? शैल चित्रकला हमको हमको रॉक थोड़ी ना पढ़ाना है, कबीर के दो हिंदी थोड़ी ना पढ़ानी है, अशोक स्तंभ थोड़ी ना, हमको राष्ट्रीय आंदोलन की चर्चा करनी है। तो सेलुलर जेल के आधिकारिक जो ऑफिशियल जो उनके दस्तावेज हैं और पत्र हैं, हम इनका यूज़ कर सकते हैं। सो ऑप्शन नंबर 1 राइट है। चलिए, सामाजिक विज्ञान की कक्षा में जो हम प्रोजेक्ट मेथड यूज़ करते हैं, क्यों करते हैं, इसका क्या उद्देश्य है, क्या आपने कभी सोचा है? प्रोजेक्ट वगैरह हम बेसिकली इसीलिए यूज करते हैं ताकि हम बच्चों को, स्टूडेंट्स को इंगेज कर सकें जो वास्तविक जीवन से, ठीक है, उनकी सोशल प्रॉब्लम से। तो विद्यार्थियों को सामाजिक विज्ञान के सैद्धांतिक, हमको बच्चों को थ्योरी वाली चीज़ों से नहीं संलग्न करना है। सामाजिक विज्ञान कक्षा में अपना समय बचा लो, बिल्कुल भी नहीं। भार कम कर दो, ये भी नहीं। विद्यार्थियों को वास्तविक जीवन में सामाजिक समस्याएं जो आती हैं ना, उसके साथ इंगेज करना है, ये है project method. So option number 4। 56 देखिए, देखिए निम्न प्रश्नों में से कौन सी ज्ञानात्मक, ज्ञानात्मक मतलब आपके ब्रेन से रिलेटेड है, कॉग्निटिव से रिलेटेड है, तो इसमें से कौन सी ज्ञानात्मक प्रक्रिया का आकलन करता है और कौन सा, जैसे कि भारतीय संविधान की मुख्य विशेषताएं क्या हैं। अगर मैं आपसे पूछूं कि बताओ भारतीय संविधान की मुख्य विशेषताएं क्या हैं, हमारे कितने फंडामेंटल राइट हैं, तो मैं आप, आपका कौन से ज्ञान का आकलन कर रही हूँ? क्या मैं ये मूल्यांकन कर रही हूँ, विश्लेषण या फिर सृजन या फिर स्मरण? तो ये स्मरण आकलन होता है, ठीक है ना। तो 56 का आपका पहला हो जाएगा। 57 देखिए, निम्न में से कौन सी कार्यनीति समूह ग्रुप असेसमेंट इस आकलन का हिस्सा नहीं है? Which of the following strategy is not part of group assessment? Group assessment का इसमें से कौन सा पार्ट नहीं है? बहुत आसान है, आपको पता है ग्रुप असेसमेंट हम वाद विवाद को बोलते हैं, कई लोगों का समूह होता है, सेमिनार भी आपका ग्रुप असेसमेंट होता है, ठीक है, कक्षा में हम डिस्कशन कर रहे हैं वो भी होता है, पर जो परीक्षाएं होती हैं टर्म एंड एग्जामिनेशन, ये कोई ग्रुप असेसमेंट नहीं, ये तो इंडिविजुअल है, ठीक है। सो दैट्स वाई तीसरा, ठीक है। चलो 58, कंटिन्यूअस एंड कंप्रिहेंसिव इवैल्यूएशन, सतत और व्यापक मूल्यांकन के बारे में कौन सा सही नहीं है? तो यह विद्यार्थियों के व्यवहार के केवल, ये केवल लगाकर इसने सब कुछ खराब कर दिया कि केवल आप उनका कॉग्निटिव जो पक्ष है उसी के आकलन करते हो, उसी के तहत आप आवश्यकता पूर्ति करते हैं, तो गलत। और गलत वाला पूछा है तो यही सही हो जाएगा। बाकी की चीज़ें सही है कि मूल्यांकन रणनीतियाँ शिक्षण अधिगम प्रक्रिया के साथ समाकलित हैं और ये होलिस्टिक डेवलपमेंट को सुनिश्चित करता है, फीडबैक प्रोवाइड करता है, तो ये तो सही है। गलत वाला पूछा था तो पहला हो जाएगा। चलिए 59 देखिए, डेमोक्रेसी से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा है। लोकतंत्र विषय को मतलब डेमोक्रेसी को पढ़ाने से पहले एक अध्यापिका कक्षा में इससे संबंधित प्रश्न पूछती है, तो वो किस तरह का आकलन कर रही है? मान लो मुझे लोकतंत्र पढ़ाना है तो मैं पढ़ाने से पहले ना बच्चों से क्वेश्चन पूछूंगी। क्यों पूछूंगी? मैं ये जानना चाहूँगी कि देखूँ बच्चों के बारे में, सॉरी, कि इस टॉपिक के बारे में बच्चों को कुछ पता है, मैं बच्चों का प्री कॉन्सेप्ट असेस करना चाहती हूँ। पहला हो जाएगा असेसमेंट ऑफ प्री कॉन्सेप्ट, पूर्व अवधारणा का आकलन। योगात्मक तो बिल्कुल भी नहीं, योगात्मक तो हम टेस्ट जो लेते हैं ना छः महीने पे, तिमाही, छमाही, एनुअल, डायग्नोस तो ये हो ही नहीं सकता है, ना कि फॉर्मेटिव, केवल पहला सही होगा। सिक्सटी क्वेश्चन देखिए, और ये हमारा लास्ट क्वेश्चन है। जाते जाते लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। पूरे जितने भी प्रीवियस क्वेश्चंस थे सब कुछ मैंने आपको करा दिया है, इसके अलावा कुछ भी नहीं बचा है। और आप सब प्लीज़ लाइक ज़रूर करना क्योंकि काफ़ी मेहनत लगती है एक से दो घंटे की क्लास में। एक अच्छी तरह से डिज़ाइन किया गया पोर्टफोलियो कैसा होना चाहिए? आपको पता है पोर्टफोलियो स्टूडेंट से रिलेटेड होता है, स्टूडेंट से रिलेटेड हर एक इन्फॉर्मेशन होती है और हम इसको काफ़ी अच्छे से अरेंज भी किए रहते हैं। जैसे कि उद्देश्यपूर्ण और व्यवस्थित होता है, विद्यार्थियों का जो असाइनमेंट होता है, जो एक्टिविटीज़ होती हैं वो भी इसमें हम जो है लिखे रहते हैं। विद्यार्थियों की एक लंबी समय अवधि के काम का संचयन होता है, मतलब बच्चों से रिलेटेड हर एक इन्फॉर्मेशन होती है। तो तीनों की तीनों बातें सही हैं, सो ऑप्शन नंबर फोर। तो ये थी आज की क्लास और इसके बाद से मुझे नहीं लगता कि आपको एसएसटी में बिल्कुल भी प्रॉब्लम होगी। बाकी कल तो आपका रिवीजन है ही शॉर्ट नोट्स का, वन लाइनर नोट्स का। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, टेलीग्राम में जुड़ जाओ ताकि आपको क्लासेस के अपडेट्स मिलता रहे। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thanks for watching.